चलिए शुरू करें। तो पहला है हमारा स्पेस टेक्नोलॉजी। तो एक satellite है, इसका नाम है Sentinel-6. पूरा नाम यहाँ पे Copernicus Sentinel-6 Michael Freilich satellite. ये लॉन्च किया गया है अभी about SpaceX Falcon 9 rocket. चलिए क्यों ना क्वेश्चन कुछ एक दो पूछ ले। ये स्पेस एक्स किस कंपनी, कौन सा कंपनी इसका मालिक है स्पेस एक्स का? हम्म, हम्म, शाश्वत बोलिए।
टेस्ला।
हाँ सही है, टेस्ला। अनिमेश, टेस्ला का कौन ओनर है?
अ, क्या पूछे फाउंडर?
हाँ उसका ओनर
अच्छा वो एलोन मस्क।
एलन मस्क, ठीक है। तो ये जो है ये Sentinel-6 satellite को छोड़ा गया है। काम क्या करेगा? To measure the height of ocean. Height of ocean measure करेगा। हाइट ऑफ ओशन मेजर क्यों करेगा? क्योंकि हाइट ऑफ ओशन, अब हाइट ऑफ ओशन क्या है थोड़ा सा देख लेते हैं हम लोग। तो दिस इज लैंड और ये पानी का ये लेवल है। तो ये लेवल है, ये लेवल हो सकता है बढ़ जाए, हो सकता है घट जाए। तो ये लेवल को मेजर ये करेगा। तो बताइए ये लेवल, ममता कुछ बोल रही है क्या? अच्छा, तो ये लेवल हमको बताइए कि लेवल क्यों बढ़ेगा आखिरकार, ऐसा क्या है, मतलब लेवल क्यों बढ़ेगा क्यों? हम्म, हाँ अनिमेश बोलिए।
ग्लोबल वार्मिंग के चलते।
ग्लोबल वार्मिंग एक रीजन हो सकता है। आतुफा, आतुफा आप बताइए कि क्वेश्चन तो थोड़ा टफ हो जाएगा, एनीवे हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं। ये एल नीनो में के टाइम में जब, हाँ जब एल नीनो रहेगा तो उस टाइम में जहां पर एल नीनो होता है वहां का ओशन का लेवल बढ़ेगा या कम हो जाएगा?
बढ़ना चाहिए सर।
क्यों?
सी लेवल राइज होगा तो इसका पता नहीं सर।
अच्छा, कोई बता सकता है? हाँ निमेश बोलिए।
सर सी लेवल तो हर जगह सेम रहता है।
नहीं, एक्चुअली आप वैसे बोल सकते हैं, लेकिन रियलिटी इतना भी आ, सीधा साधा नहीं है, थोड़ा फर्क आता है, क्योंकि ओशन में ना करंट्स भी होते हैं, तो कहीं पर ठंडा होता है, वहां से पानी चलता है गर्म के तरफ में है। आपका बात हम एग्री कर रहे हैं, बट स्टिल थोड़ा सा फर्क होता है कहीं कहीं पे। हाँ काजल।
सर टेम्परेचर वहाँ पे टेम्परेचर हाई रहता है तो वहाँ पे इवापोरेशन ज्यादा होगा तो सी लेवल कम होना चाहिए।
नहीं, ये टेम्परेचर हाई होता है तो वाटर का एक्सपेंशन होगा तो सी लेवल ज़्यादा होगा, ठीक। एवोपरेशन इसमें यहाँ पर वो काम उतना नहीं करता है पॉइंट फाइव डिग्री में, बल्कि वो एक्सपेंड कर हो जाता है वो। तो ये जो होगा सी लेवल थोड़ा सा राइज करेगा। हाँ, तो बात ये कर रहे थे कि इसका आ, जो मेजरमेंट है उसका कई सारा early detection of El Nino, La Nina और फोरकास्टिंग ऑफ वेदर वगैरह में ये काम आएगा, ठीक है। तो ये बात सीधे सीधे फिलहाल हम लोग देखें कि Sentinel-6 जो है वो ओशन का हाइट मेजर करने के लिए satellite है। तो ये ज़मीन के मुकाबले आसमान से वो ज़्यादा बेटर मेजर होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो एक प्रोब भेजा है चाइना, बल्कि भेजा था, अनिमेश कुछ बोल रहे क्या?
सर तो अ, जैसे above sea level X Y Z metres या फिर बिलो सी लेवल तो हर जगह का वो अलग अलग रहता है।
एवरेज लेते हैं। देखिए फर्क बहुत माइनर होता है, लेकिन होता है फर्क।
नेग्लिजिबल बोल सकते हैं।
हाँ, नेग्लिजिबल है, लेकिन एकदम ऐसा भी नहीं बोल सकते कि वो नहीं है।
ओके
ऐसा ये बोलना भी एकदम मतलब सही नहीं होगा कि नहीं फर्क नहीं है, ऐसा नहीं बोल।
सर ट्वेल्थ क्लास का सर जैसे फ्रिक्शन को लेते हैं नेग्लिजिबल वैसे ही ले सकते हैं।
हाँ, ले सकते हैं आप, वैसे ले सकते हैं। देखिए एक एक चीज आपको बता रहे हैं, उससे आपको वो ज्यादा आप क्लियर हो जाएंगे। आप आ, कभी स्टेशन में देखते हैं कि स्टेशन में क्या लिखा हुआ रहता है?
बहुत चीज लिखा रहता है सर।
नहीं, ये सी लेवल से रिलेटेड
हाँ वो लिखा रहता है कि कितना ऊंचाई पे है।
है ना, उसका इंग्लिश में याद है क्या लिखा रहता है?
हाँ। नहीं सर।
किसी को याद है?
पढ़िएगा स्टेशन में जाकर के, स्टेशन में अक्सर लिखा रहता है कि इट इज अबव, जैसे लिखा रहेगा 160 metre above mean sea level. देखिएगा आप आगे से, mean sea level, not sea level, mean sea, sea level. तो ये मीन सी लेवल जो है ये अपने आप में बता रहा है कि कुछ ना कुछ चक्कर है यहाँ पर कि मीन भी लेना पड़ता है, नहीं तो सी लेवल तो एक ही होना चाहिए था, तो मीन सी लेवल एक रहता है। भारती कुछ बोल रही है? नहीं। अच्छा, तो आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये चाइना जो है वो मून पर एक प्रोब भेजा है वहां से सैंपल कलेक्शन के लिए। तो ये सैंपल कलेक्शन ऑलरेडी हो चुका है, अब ये वापस लौट रहा है। तो इस मिशन का नाम था चैंग, Chang'e-5।
सर पिछले बार चांग फोर था ना?
चैंग, हाँ चैंग 4 था। चैंग 4 क्या किया था?
सर ये फार साइड वाला था ना? फार साइड
फार साइड वाला फोटो भेजा था, फार साइड में, फार साइड में लैंड किया था और वहां से फोटो भेजा था। और हाँ सही है। और ये 5 जो है अब कलेक्शन ला, ला रहा है, शायद लेके आ भी गया होगा, मतलब ये हम ट्रैक कर रहे थे न्यूज को, तो ये आ, बोला है चाइना कि हम और भी कंट्री लोगों को देंगे। ये हम क्यों न्यूज डालें, ये तो हमको नहीं डालना चाहिए था। ऐसा करते हैं हम इसको, इस न्यूज़ को अभी थोड़ा डिलीट कर देते हैं क्योंकि एक न्यूज़ नीचे में ही, तो फिर हम क्यों इसको यूज करें। ठीक है, तो ये न्यूज़ है एक्चुअली, ये पूरा का पूरा डिटेल न्यूज़ है। बात वही है, हम एक डिलीट कर देते कि रिपीटिशन ना हो। तो ये चाइनीज मून गॉडेस के नाम पर ये चैंग इसका नाम पड़ा हुआ है। तो 2 के जी सैंपल वहां से निकाल लिया है, आ रहा है। चलिए बाकी आप पढ़ ही लेंगे कि क्या क्या हम लोगों को उसमें मिले।
में कोई स्टॉर्म का नाम दिया हुआ था, ओशन स्टॉर्म का, इसीलिए शायद डाले होंगे।
नहीं नहीं, वो हम गलती से गलती था वो मेरा, हम एलिमिनेट करते रहते हैं, भूल गए होंगे लास्ट टाइम में। अच्छा, तो इसमें जो है ये क्या क्या पता चलेगा पढ़ लीजिएगा कि आ, हम उससे क्या अनुमान लगाएंगे मून का जियोलॉजिकल फीचर से, सोलर सिस्टम के बारे में हमको कुछ आइडिया लगेगा, रॉक का एज हम लोग को पता चल जाएगा, और टाइनी क्रैक्स जो उसमें होंगे उससे हमको रेडिएशन हिस्ट्रेशन का पता चल जाएगा, काफ़ी कुछ पता चलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अभी हम आप लोग का जब क्लास चल रहा था तो आप लोग क्लास में डिस्टर्ब नहीं किए, लेकिन हम मैसेज डाले थे कि great conjunction आप लोग चाहें तो देख सकते हैं। तो great conjunction हो रहा है और ट्वेंटी फर्स्ट को ये हो जाएगा कंप्लीट। ग्रेट का मतलब क्योंकि two largest planet of our solar system that is Jupiter and Saturn, ये जो हो हैं वो बिल्कुल करीब आ गए हैं। ट्वेंटी फर्स्ट को सट जाएंगे एक दूसरे से, दिखेगा ऐसा, और उसके बाद जो ये होगा एक दूसरे को क्रॉस कर जाएंगे। हम ये इसको आप लोग को ट्रैक करवाए हैं। शुरू शुरू में अगर ये डिस्टेंस इस तरह से था, हम आप लोग को दिखाए थे, तो अभी ये डिस्टेंस जो है, थोड़ा कलर कोडिंग यूज कर लेते हैं। ये Jupiter है और ये Saturn है, ब्लू वाला। तो ये जो था हम दिखाए थे आप लोगों को, और ये करीब आते गए, करीब आते गए। अभी हालत क्या है, अभी ये बिल्कुल वेस्टर्न हॉरिजॉन पे बिल्कुल बिल्कुल करीब है। आज अगर आप लोग देख पाए तो, तो ये इस तरह का पोजीशन बना चुके हैं अभी। और ट्वेंटी फर्स्ट को ये Jupiter जो होगा ये Saturn को क्रॉस कर जाएगा, यानी रिवर उल्टा हो जाएगा पोजीशन। जो आ, ऐसा पोजीशन था, अभी ऐसा पोजीशन था, ये रिवर्स होने वाला है। तो जिस दिन वो टच करेगा वो ट्वेंटी फर्स्ट है। Four hundred years, after four hundred years इतना क्लोज व्यू मिलेगा। एक्चुअली क्लोज आए नहीं है बट क्लोज व्यू मिलेगा, क्योंकि एंगल्स कुछ ऐसे बने हैं कि क्लोज व्यू मिल रहा है। तो आप लोगों में से कोई देखा क्या क्लास के टाइम में मैसेज कोई देखा था?
देखे तो नहीं, पर पहले वाला जो बताए थे वो देखे थे।
अच्छा, तो आप लोग को कल ममता नहीं तो क्लास थोड़ा लेट से रख देगी, सिक्स थर्टी में भी रखने से हो जाएगा, सिक्स फोर्टी फाइव में। आप लोग सिक्स फिफ्टीन के आसपास में वेस्ट, वेस्ट और साउथ वेस्ट में देखिएगा। ये आपको कंजंक्शन कल, कल बीस है ना, इक्कीस है कल, हाँ कल बीस है, तो कल भी आप देख सकते हैं, तो एक आइडिया आपको हो जाएगा।
बीस है सर।
फिर ट्वेंटी फर्स्ट को तो क्रॉस होगा, पता नहीं वो पॉइंट हमको दिखेगा कहीं नहीं दिखेगा। तो अब थोड़ा बता दे रहे हैं ऐसा क्रॉसिंग क्यों हो रहा है, तो अर्थ को सेंटर पे रख करके बता दे रहे हैं या सन को सेंटर पे रख के बता दे रहे हैं। हम लोग यहाँ पे हैं और हम लोग का मूवमेंट जो है वो डायरेक्शन ये है, और ये लोग दोनों जो है Jupiter, Jupiter को हम रेड लिए थे, ये रेड इस तरह से, और Saturn ये Saturn, Saturn, तो ये जो है ये नहीं, ऐसे नहीं ले सकते, एक मिनट। तो ये जो है Saturn का अगर पोजीशन है तो कुछ इस तरह से, इस तरह से था। तो हम लोग
सर छह बजे तक ही तो डूब जा रहा है। मेरे छत पे से दिखाई देता है एवरी डे, तो छह बजे तक डूब जा रहा है।
आज हम देखे हैं, आप लोग मैसेज किए तब हम हमको देख ही रहे थे, तो हम बता दे रहे कि क्या पोजीशन क्या था। नहीं, ये आ, सात बजे डूब रहा है, तो आपका इस एरिया से कोई बिल्डिंग आ जा रहा होगा। हमको दिखा है, मतलब साढ़े छः तक तो हम देख के ही हम मैसेज किए।
तो सात बजे तक दिख जाएगा आप लोगों को। हाँ, तो हम बात कर रहे थे कि आप यहाँ पे हैं तो ये डिस्टेंस आपको नजर आ रहा था, हो क्या रहा है आप लोग बता सकते हैं? अच्छा, हम बता ही चुके हैं। ये जो है, या चलिए बोलिए, इसमें से कौन किसको क्रॉस कर रहा है? Saturn क्रॉस कर रहा है Jupiter को या Jupiter क्रॉस कर रहा है Saturn को?
Jupiter क्रॉस करेगा Saturn.
Jupiter.
हाँ, तो Jupiter क्रॉस करेगा, क्यों करेगा? क्योंकि ये जो है ना, ये रनर, रनर के हिसाब से इसमें एनालॉजी लिया है, अच्छा एनालॉजी है कि ये जो रनर है Saturn, ये स्लो रनर है, ये धीरे धीरे दौड़ेगा, तो ये थर्टी, थर्टी इयर्स में, थर्टी इयर्स में एक चक्कर मारेगा। और ये जो है ये फास्ट रनर है, ये ट्वेल्व इयर्स में एक चक्कर मार लेता है, ठीक। तो ये Saturn को ये हर ढाई साल में एक बार इसके आसपास पहुंच जाता है, ठीक। मतलब वो एक एंगल में दिखते हैं हमारे, हम, हमसे, तो ये, ये होता है बार बार, लेकिन आ, मतलब जब तक Saturn एक चक्कर मारेगा ये तो चक्कर मार लेता है, ढाई चक्कर मार लेता है। तो ये हर ढाई साल में दिखता है नजदीक आते हुए, लेकिन इस बार कुछ एंगल ऐसा बन रहा है कि ये फोर हंड्रेड ईयर्स में एक once in a four hundred years opportunity है, तो आप लोग परसों इसको देख सकते हैं, बिल्कुल टच कर जाएगा, लगेगा कि टच कर रहा है, हालांकि वो दूर रहेंगे, लेकिन एंगल कुछ, कुछ अगर अर्थ से बोले तो एंगल कुछ इस तरह से बन जाएगा। जो ब्राइटर है वो Jupiter, ठीक है। इसको ग्रेट बोल रहे हैं क्योंकि आ, ये आ, आ, दो ग्रेट प्लेनेट का है। पहले भी 2005 में एक स्पेक्टेकुलर कंजंक्शन आया था, उसका नाम स्पेक्टेकुलर रखा गया था, उसमें मर्क्यूरी, वीनस और Saturn जो थे वो पास में आए थे। सॉरी, हम दो साल बोले ना, हम गलत बोल दिए। एवरी टू डेकेड्स, हर बीस साल में एक बार पास आते हैं। वो हम वही सोच रहे थे कि ऐसा कैसे होगा। तो एवरी टू डेकेड्स, बीस साल में एक बार, तो ऐसे भी ये अभी ये अपॉर्चुनिटी जो है रेयर ही हुआ। ठीक, हम लोग आगे बात करते हैं।
और ये जो है इसमें खूब खूबी एक और भी है इसमें कि ये रात को ये क्रॉस करेगा। अगर ये भी बात आप अगर ले लेंगे कि ये भी यूनिक इवेंट है, तो ये फिर ये 800 इयर्स में पहली बार हो रहा है। पता नहीं ये हम लोगों को दिखेगा कि नहीं दिखेगा, ये सोचने वाला बात होगा कि एक्चुअली क्योंकि बहुत जल्दी डूब जा रहा है सात बजे के अंदर, तो क्रॉसिंग पता नहीं हम लोग देख पाएँगे कि नहीं। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो चाइना एक न्यूक्लियर रिएक्टर बनाया है, ये इसको artificial sun बोल रहा है। तो सन में जो रिएक्शन हो रहा है वही रिएक्शन करवा के बना रहा है ये। आप लोगों से बता सकता है कि सन में कौन सा रिएक्शन होता है? पूजा?
सर nuclear fusion होता है।
हाँ, उसमें nuclear fusion होता है। तो हमारा जो जो भी न्यूक्लियर रिएक्टर होता है that is mostly सारे के सारे nuclear fusion पे चलते हैं, लेकिन nuclear fusion पे ये बनाया है और इसका टेम्परेचर जो है सन का कोर से कई गुना ज्यादा है। तो China is largest and most advanced nuclear fusion reactor, दस गुना ज्यादा है ये सन का टेम्परेचर से, उसका कोर का टेम्परेचर से। इसको इसीलिए artificial sun का नाम दे रहा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आ, अच्छा, आप लोग ये बताइए कि जेसी बोस कौन सा काम किए थे खास? हाँ तुफा बोलिए।
उन्होंने बताया था कि there is life in plants.
अच्छा, ये तो ठीक है, और इसके अलावा कोई और बोल
बस यही याद है सर।
कोई और बोल सकता है?
कुछ रेडियो सिग्नल को लेके सर।
क्या था? सही बोल रहे हैं, आगे बोलिए।
डिटेल्स याद नहीं सर, मतलब फेडेड मेमोरी टाइप का है।
अच्छा, वो क्या किए थे ना, वो पहली बार कम्युनिकेट करवाए थे रेडियो सिग्नल से। रेडियो सिग्नल से कोई एक्सप्लोसिव वगैरह जो है उसको वो आ, मतलब एक्सप्लोड कर दिए थे, डिस्टेंस कम्युनिकेशन करवा के पहला बार दिखाए थे। एक बुक भी लिखे थे उस समय वो, the invisible, the world of invisible phenomenon या ऐसे कुछ करके। तो उस समय तो इनको रिकॉग्निशन उतना नहीं मिला, लेकिन 2012 में इसको रिकॉग्निशन मिला। तो अभी क्या बोल रहे हैं हम कि इंडिया में एक जायंट Microwave Radio Telescope है, इसको IEEE, Institute of Electrical and Electronic Engineers, इसको एक माइलस्टोन फैसिलिटी बताया है। माइलस्टोन फैसिलिटी किसी फैसिलिटी को बोलते हैं या किसी इवेंट को बोलते हैं जब वो कोई आ, काफी बिग चेंज जो है करे या वो साइंस के डेवलपमेंट में कुछ बड़ा कंट्रीब्यूशन करे। तो इंडिया में ऐसा माइलस्टोन जो है वो honours significant technological achievement which have global और रीजनल इम्पैक्ट। तो इसके पहले अगर इंडिया का बात करें, अभी GMRT को मिला, आ, इसके पहले जेसी बोस वाला जो एक्सपेरिमेंट था इसको रिकॉग्नाइज किया as a milestone in 2012, और वो generation and reception of radio waves करके दिखाए थे। और सीवी रमन का जो था स्कैटरिंग ऑफ लाइट, ये, ये फेनोमेनन को भी मिला है माइलस्टोन का टैग। तो एक थर्ड हो गया इंडिया के लिए जिसको कि माइलस्टोन फैसिलिटी का कैटेगरी में डाला गया है। आगे चले हम लोग। यूरोप में एक वोल्केनो है, बड़ा फेमस है ये, ये है माउंट विसुवियस। तो विसुवियस इज कॉम्प्लेक्स वोल्केनो। आप लोग को याद है क्या कॉम्प्लेक्स वोल्केनो क्या होता है? कॉम्प्लेक्स या कंपोजिट? बोलिए, आप अकेले ही हैं।
सर इसमें अ, जो अ, एक एक वेंट होता है उसके साथ साथ साइड में ब्रांचेस भी होते हैं, मतलब वेंट का, तो उसको बोलते हैं कंपोजिट वोल्केनो।
हाँ, एक वेंट, एक वेंट होगा, होगा तो हाँ, और भी वेंट हो जाएँगे, तो इसको बोलते हैं कंपोजिट वोल्केनो।
मतलब एक ट्री जैसा वो।
तो ये जो Vesuvius is a composite volcano, तो इसमें एक इरप्शन हुआ था 79 एडी में, उस इरप्शन में काफी लोग मारे गए थे, अराउंड 16,000। तो उसमें से एक, अ, जो मरे हुए लोग थे उनमें से दो लोगों का, अ, बॉडी जो है वो मिला है। वो नेचुरली जो लावा आया होगा और जैसे भी ये लोग का डेथ के बाद उसके बाद डस्ट वगैरह आ गया और प्रिजर्व्ड हो गया बॉडी, तो बॉडी मिला है। चूंकि इसमें, अ, विसुवियस के बारे में नॉलेज था कुछ, तो इसलिए हम इसको डाल दिए यहाँ पर। Among the most dangerous volcano in the world due to its proximity to Naples and surrounding towns. तो जब उस, उस समय आया था, जब वो वोल्केनो इरप्ट हुआ था, तो, अ, तो उस समय उसके पहले अर्थक्वेक्स भी आ रहे थे, लेकिन लोग इग्नोर किए और इस कारण से वहाँ इतना डैमेज हुआ। और लास्ट जो इसका आया था, वोल्केनो इरप्ट हुआ था, that is during world war 1944। आगे बढ़ते हैं हम लोग। आ-, आप लोगों को तो पता है डायनासोर जो थे वो दुनिया से गायब हो गए। तो ये 66 मिलियन ईयर्स एगो ऐसा हुआ था। तो 66 मिलियन से, अ, मिलियन ईयर्स एगो ऐसा हुआ था क्योंकि यहाँ पर एक एस्टेरॉइड हिट किया था और हिट करने के कारण, और एक तो एस्टेरॉइड का हिटिंग ही अपने आप में कारण है, दूसरा कारण है कि एस्टेरॉइड के हिट करने के कारण इतना मैसिव डस्ट उड़ा कि सन का जो लाइट था वो अर्थ पे आना कम हो गया, तो यहाँ पे काफी ठंडा हो गया मौसम और उस कारण से भी ये मारे गए। तो ये तो हम लोग को पता है, लेकिन अभी एक ऐसा, अ, पता चल रहा है कि इससे भी पहले यानी अराउंड 100 मिलियन ईयर एगो, उसके पहले भी एक, एक, अ, चेंज आया था क्लाइमेट में, जिसके कारण से डायनासोर एक्सटिंक्ट हुए थे, उस समय भी हुए थे, डायनासोर्स की दूसरी प्रजातियां थी। तो ये जो, अ, हुआ था ये ग्लोबल वार्मिंग था, और ये वार्मिंग जो हुआ था उस वार्मिंग के कारण जो, अ, अ, जो प्लांट्स थे वो प्लांट्स में चेंजेज आए, तो प्लांट्स लंबे लंबे हो गए। तो उस कंडीशन में जो छोटे छोटे डायनासोर थे साइज ऑफ गोट, वो खत्म हो गए और जो बड़े बड़े वाले थे वो बच गए, और धीरे धीरे और भी बड़े होते चले गए क्योंकि वो लोग बहुत लंबे लंबे थे और बहुत ऊंचा, अ, भी खा सकते थे, ऊंचा प्लांट को भी। तो धीरे धीरे करके और भी बड़े हो गए और फिर वो जो बड़े वाले थे वो सेकंड वाला जो इम्पैक्ट हुआ उसमें गायब हो गए। तो चलिए पढ़िएगा ये सब चीज़, आगे बढ़ते हम लोग। ये बहुत न्यूज में था, याद रखिएगा जरूर। ये कावा इस, इस elephant का नाम है, इसका दो तीन आर्टिकल आया था इधर में। ये पाकिस्तानी जू में एक मेल elephant था टू थाउजेंड ट्वेल्व में, जो उसके पार्टनर elephant थी सहेली, उसका डेथ हो गया। और तब से ये इस जू में, जो पाकिस्तान का जू है, पाकिस्तान का जू में ये अकेला ही था। और इसका, इसको लेकर के जो वर्ल्ड के कुछ एनिमल फ्रेंडली जो ऑर्गेनाइजेशंस है वो फाइट किए कि इसको Cambodia पहुंचाया जाए जहां का ये है। तो काफी आंदोलन करने के बाद आखिरकार इसको प्लेन से Cambodia पहुंचा गया, पहुंचा दिया गया। और तो elephants जो है वो सोशल एनिमल है और वो अगर सोसाइटी में नहीं रहते हैं तो वो फिर अपने आप को डैमेज भी करते हैं। उनका जैसे उसका पार्टनर का डेथ के बाद वो, वो उसका मेंटल हेल्थ जो था वो डिटेरिएट किया था, क्योंकि वो सेल्फ इन्फ्लिक्टेड इंजरी वो कर रहा था, जैसे इधर दीवार में सर मारना वगैरह। और चलिए आप पढ़ लीजिएगा आगे। एक गीको, ये जो छिपकली और गिरगिट वाला जो स्पीसीज है, ये गीको मिला है नया ईस्टर्न घाट में। इसमें जो केमिकल ग्लैंड्स होते हैं, केमिकल ग्लैंड्स मतलब उसके ग्लैंड का नाम बता रहे हैं फेरोमल, फेमोरल पोर्स, ये इसमें नहीं है। तो ये फेमोरल पोर्स किस काम में आते होंगे कोई बता सकता है? फेमोरल पोर्स बोलिए निमेश।
फेरोमोन रिलीज करने के लिए।
हाँ हाँ, ये जो है ये pheromones ये रिलीज करने के काम, काम आते हैं और ये गीकोज में होते हैं, तो इसमें नहीं है, बट स्टिल साइंटिस्ट बोल रहे हैं कि ये pheromones फिर भी रिलीज करेगा। और pheromones जो होते हैं, अब अगला क्वेश्चन बनेगा तब कि pheromones जो होते हैं वो क्यों रिलीज करने के पीछे क्या रीजन है?
ये सब जो हम डाले हैं ना और जो डिस्कस कर रहे हैं, ये छोटा छोटा क्वेश्चन छोटा मोटा एग्जाम में खूब बनता है, मतलब खूब। तो हाँ, अच्छा ममता बोलिए। pheromones, लेकिन बायो वाला लोग कैसे चुप है ये हमको समझ में नहीं आ रहा है।
सर ये अट्रैक्ट करने के लिए और कम्युनिकेशन के लिए यूज होता है।
हाँ, it is for chemical communication. तो केमिकल कम्युनिकेशन है, हम लोग जो वर्बल कम्युनिकेशन करते हैं और ये लोग केमिकल कम्युनिकेशन करते हैं। तो, तो, अ, पर्टिकुलरली अगर मेल का pheromones है टू, टू अट्रैक्ट फीमेल्स, तो अगर पोर्स हैं तो ज़्यादा यूज कर पाएँगे, तो उसमें टेरिटोरियलिटी का भी एक होता है कि और दूसरे मेल को वार्न करने के लिए कि मेरा एरिया है, इसके लिए भी यूज होता है। तो खैर ये जो नया गीको है इसमें वो पोर्स नहीं है, बट स्टिल वो pheromones जो होगा वो निकालेगा। तो आप याद रखिएगा, आप लोग बीपीएससी देने जा रहे हैं, ये सब छोटा छोटा चीज कहीं पूछ दे। Pheromones are you are use to attract और communicate with possible mates. It is it is chemical, chemical communication. हमको कुछ क्वेश्चन पूछना पड़ेगा, क्या हमारा बॉडी में भी केमिकल कम्युनिकेशन होता है? अनिमेश कुछ बोल रहे हैं क्या?
हाँ होता है सर।
अच्छा, आपका हाथ उठा रह गया था शायद ना। हम्म।
नहीं उठाए थे अब सर।
अच्छा अच्छा अच्छा, हमको लगता है यहाँ पर तीन लोग बायो वाले हैं, लोग बोल नहीं रहे हैं, लगता है इधर उधर हो गए हैं। हम्म, नाम लेके बोलते हैं। ममता रुकिए, आप वेट कीजिए। सना, सना इधर नहीं है। काजल, काजल भी नहीं है। अतुफा
सर हम है यहीं।
<laughs> है तो यहाँ पे ये बता, इसका कुछ आइडिया है केमिकल कम्युनिकेशन का?
सर अभी ध्यान नहीं आ रहा है बिल्कुल भी।
अच्छा ठीक है, हाँ अनिमेश बोलेगा, अनिमेश बोलिए।
होता है सर, जो एंजाइम्स रिलीज करते हैं, जैसे थायराइड ग्लैंड रिलीज करता है एंड ऑल।
नहीं, आप कॉम्प्लेक्स आंसर दे रहे हैं तो एक्सेप्ट नहीं करेंगे। ममता बोलिए।
यस सर, वो मेल का, का वो जो स्वेट है वो उससे होता है, वो pheromones से, जो कि वो साइकोलॉजी में पढ़े थे कि वो शायद अट्रैक्ट करने के लिए।
अच्छा, आप, आप, आप ज्यादा पढ़ लिए हैं। हाँ, जैसे
तो वो थायो अल्कोहल जो स्वेट से रिलीज होता है, क्या उससे रिलेटेड कुछ है?
अच्छा, अच्छा, हम ये करते हैं, हम बता रहे हैं। एक्चुअली बहुत ज़्यादा भी नहीं डीप में जाना है इसमें। मेरा क्वेश्चन बहुत सिंपल था। मेरा क्वेश्चन था कि क्या हमारा बॉडी में, हम ऐसे बोल रहे थे, हम एक दूसरे से नहीं बोल रहे थे, हम अपनी बॉडी में बोल रहे थे। बॉडी में केमिकल कम्युनिकेशन होता है, बस बॉडी में। तो बॉडी में होता है, and these chemicals are called hormones, pheromones and hormones. तो hormones are used for communal, uh, sorry, of chemical communication within the body, within the body. अब जैसे, जैसे इंसुलिन, इंसुलिन जो है it is hormone, it is used to communicate कि शुगर ज्यादा हो गया है, कम करो, तो कम करो तो लीवर कम करने लगता है। तो सु-, वो तो बोलता नहीं है उस पैनक्रिया जाके लीवर को, केमिकल छोड़ के बता देता है कि चलो शुरू हो जाओ। तो ये, अ, फीमेल बॉडी में जो एस्ट्रोजन है, ये, अ, जो एफ एस एच है, ये सारे के सारे तो केमिकल, केमिकली कम्युनिकेट करते हैं कि ओवोल्यूशन होगा, होना चाहिए अब। तो ये हमारे बॉडी में आ-, अंदर में इंटरनल कम्युनिकेशन में बहुत बड़ा रोल है। हाँ, एक्सटर्नल का अगर बात करें तो वो फिर ममता वाला पॉइंट उठाई थी कि क्या ये कम्युनिकेशन है, तो है वो ऐसे तो वो, वो ठीक है, वो अपनी जगह पे कि, अ, मेल, मेल का स्वेट जो होता है वो, अ, कम्युनिकेट तो नहीं बोल सकते हैं, but it is it is type of attract, uh, attraction you, uh, बोल सकते हैं कि फ-, कि फी-, कि फीमेल के लिए कभी-कभी वो, अ, मतलब सेक्सुअली अराउजिंग हो सकता है। तो हाँ ठीक है, वो एक, एक मुद्दा है। और यही रीज़न है कि फिर अगर क-, उस तरह से बात करें तो कि लोग अपना परफ्यूम जो लगाते हैं तो this is a type of communication, but, uh, हम एक बार क्वेश्चन थोड़ा अलग था। खैर आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो ये वाला न्यूज आप लोग पढ़ेंगे, यूके में केस चल रहा है कि एक लड़की का डेथ हो गया था, अ, 2012 में, तो, अ, 2013 में, तो उसके घर वाले केस किए हुए हैं कि इसका जो डेथ था वो पॉल्यूशन से के कारण हुआ था। ये इसके घर वाले क्लेम किए थे कि पॉल्यूशन के कारण हुआ था। तो ये केस चल रहा है, इसमें कई सारे जो है वो, अ, इन्वायरमेंटल एक्टिविस्ट भी लगे हुए हैं। तो इसका केस का अगर फैसला फेवर में जाएगा तो इसके काफ़ी इम्प्लीकेशंस होंगे यूके में और हर जगह में कि मतलब कि, अ, लोग जो होगा वो सरकार किससे बोल पाएंगे कि आप कॉम्पेंसेट कीजिए, आप क्यों नहीं पोल्यूशन कम किए कि हम मेरा डेथ हो गया, राइट टू लाइफ। हम ममता क्या बोल रही है?
सर तब यहाँ पर भी जैसे पोल्यूशन के कारण जो डेथ होता है तो उसमें हम लोग राइट टू लाइफ के लिए हम लोग क्लेम कर सकते हैं कि हम
हाँ नहीं, अभी तो यूके में है तो इंडिया का तो बात बहुत अलग है, यूके में आ रहा है, अब यूके में अगर होगा तो फिर हम मतलब यहाँ पर होगा, लेकिन ये इंडिया के लिए अभी, अभी काफी दूर, दूर बात है, बहुत दूर है हम लोग, अभी कंपेरिजन कहाँ कर सकते हैं। अच्छा आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो पेरिस एग्रीमेंट तो आप लोगों को पता ही है, ये हम थोड़ा थोड़ा पढ़ दे रहे हैं। पेरिस एग्रीमेंट के ट्रंप उससे बाहर निकल गए थे। चलिए एक पूछ ही देते हैं क्वेश्चन, कई बार पूछे हैं, पेरिस क्लाइमेट एग्रीमेंट का टारगेट क्या है? पूजा।
सर ये जो मतलब ट्वेंटी वन हंड्रेड तक ये जो प्री इंडस्ट्रियल एरा था उस समय का मतलब से दो डिग्री सेल्सियस तक का टेम्परेचर रखना है।
हम्म, दो डिग्री से बढ़ने नहीं देना।
हाँ।
हम्म, अतुफा कुछ इसमें और भी है क्या?
हाँ सर, कम से कम या तो टू डिग्री रखना है या तो फिर वन पॉइंट फाइव उसका टारगेट रखना है, वन पॉइंट फाइव डिग्री से नहीं बढ़ने देना है।
हाँ, कोशिश करना है कि 1.5 से भी नीचे ही रहे, ठीक है।
हम्म।
तो अच्छा, ममता कुछ बोल रही है?
नहीं सर, वो इसी के लिए है।
अच्छा ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो पेरिस एग्रीमेंट में और कुछ नया कुछ अगर हो तो एक मिनट। हम्म, आप लोग इसको पढ़िएगा और अच्छा से पढ़िएगा, इन्वायरमेंट वाला टॉपिक को अच्छा से पढ़िएगा। अब आते हैं हम लोग lab-grown meat. तो सिंगापुर जो है वो पहला कंट्री बन गया है जो lab-grown meat को परमिशन दिया है सेल के लिए। ये भी न्यूज जो है आप लोग को एकदम ट्रैक करना चाहिए। तो cultured chicken, तो आप अब है, अब ये यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है, हाउ lab-grown और cultured meat different from plant-based meat. चलिए आप लोग के क्वेश्चन दे दिया गया, तो आप इसका क्या एक्सप्लेनेशन देंगे? lab-grown meat जो है वो cultured मीट से कैसे डिफरेंट है? Cultured meat is how cultured meat is different from plant-based meat. साथ बोलिए।
सर इसको वेजिटेरियन लोग भी खा पाएगा?
नहीं नहीं, वो हम नहीं पूछ रहे हैं, मेरा क्वेश्चन आप नहीं समझे। मेरा क्वेश्चन है कि दो तरह का मीट का बात किया है, एक cultured मीट और एक plant-based meat, ये दोनों में क्या फर्क है? ये क्वेश्चन थोड़ा अलग है। cultured मीट और plant-based meat में क्या फर्क
सर cultured मीट मतलब जो नॉर्मल कटा के भी खाता वही ना?
है? <laughs> नहीं नहीं नहीं। हम्म, हाँ बोलिए ममता, बोलिए।
सर cultured मीट में जो प्लांट का ही, सॉरी एनिमल का ही जो सेल होगा उसी से ग्रो किया जाएगा, और जो plant-based meat है उसमें प्लांट का जो सेल ये वो उससे उससे बनाया जाएगा।
हम्म, हाँ ठीक है, ध्यान रखिएगा जो, जो बात बता रहे हैं ध्यान से सुनिएगा। cultured मीट क्या है? इसमें जैसे चिकन का सेल लिया जाएगा और सेल लेकर के उसको फिर जैसे पेट्री डिश में या कहीं पर भी उसको न्यूट्रिशन दे करके उसको ग्रो करा दिया जाएगा, तो वो जो पार्ट बनाना चाहा जाएगा वो पार्ट बन जाएगा। आप उसका लीवर बनाना चाहते हैं लीवर बना दीजिए, जो भी पार्ट आप उसका लेग पीस बनाना चाहते हैं लेग पीस बना दीजिए, लेकिन वो चिकन नहीं होगा, वो सेल से वो ग्रो कराया जाएगा। ये है cultured मीट, इसको सिंगापुर में परमिशन मिला है, दिस इज cultured meat. अब plant-based meat क्या है? plant-based meat जो होगा उसमें जैसे सोयाबीन, जैसे, आ, ये दाल जितने पीज होते हैं, इनका प्रोटीन से बनाया जाएगा जो टेस्ट करने में मीट जैसा ही होगा। तो एक है हमारा जिसमें कि एनिमल सेल का यूज कर रहे हैं, एनिमल का नहीं, एनिमल सेल का, और एक में एनिमल से कोई कनेक्शन नहीं है, इसमें plant-based है। जो प्रोटीन वाले प्लांट होते हैं उनका प्रोटीन को इस तरह से बना दिया जाएगा कि वो, आ, वो मीट जैसे ही लगेंगे। तो क्या हम एक क्वेश्चन पूछ रहे हैं, क्या plant-based meat को खा करके पता चलेगा कि हम केवल खा के कि, कि ये plant-based meat खा रहे हैं, ये असली वाला मीट नहीं?
भारती बोलिए।
सर एक में बोन रहेगा एक बोनलेस रहेगा।
और मान लीजिए बोलने से खिलाया जाए तो दोनों का।
सबका पता नहीं सर।
अनिमेश,
तो फाइबर्स रहेंगे एक में, डिफरेंशिएट कर सकते हैं उससे।
ममता, ममता भी हाथ उठा के गायब हो गई है।
सर जिसको एक्सपीरियंस रहेगा वो पता कर लेगा।
सर हम यही सर हम यही हैं।
अच्छा अच्छा ठीक। हाँ तो क्या बोल रही है फिर, हाथ क्यों उठाई है?
सर हम बोल रहे नहीं पता चलेगा।
अच्छा ठीक है, ये नहीं पता चलेगा, बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा, क्योंकि इसका जो मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर है बिल्कुल ही एनिमल मीट का होगा, नहीं पता चलेगा, जब तक बताया ना जाए तब तक नहीं पता चलेगा। तो ये चाहे plant-based meat हो और चाहे वो कल्चर्ड मीट हो, ये दोनों मीट जो होगा वो टेस्ट में एक ही लगेगा। लेकिन plant-based meat को कई जगह पे परमिशन मिल गया, कल्चर्ड मीट को परमिशन देने वाला सिंगापुर पहला कंट्री है। ठीक, अब हम डिटेल में बता दिए कि कैसे क्या डिफरेंस है यहाँ पे। एक सेल से बनाते हैं और एक बनाते हैं, देख लीजिए, in term of cellular structure cultured और cultivated meat is same as conventional meat.
Sir ये तो बहुत महंगा मिलेगा।
नहीं, ये सस्ता मिलेगा। <laughs> ये सस्ता मिलेगा। क्यों सस्ता मिलेगा? क्योंकि इसमें वेस्टेज नहीं है। आप एक तो जल्दी बन जाएगा, दूसरा बात है कि, कि पोल्ट्री खोलने के लिए जो जमीन लेना पड़ता है जितना बड़ा, उतना जमीन का जरूरत नहीं पड़ेगा। जो टाइम है उसका, मतलब इंक्यूबेशन पीरियड, जैसे तीन महीने चार महीने चूजा को रखते हैं, वो टाइम कम हो जाएगा। तो हर तरह से ये बेनिफिशियल है, ये सस्ता हो जाएगा, मीट का डिमांड को ये फुलफिल कर देगा। और इसका मतलब देखा जाए तो इन्वायरमेंट पे भी अच्छा इफेक्ट है। जैसे लैंड यूज जो होगा वो उसको 95% कम कर देगा। मतलब सीधा सा बात है कि एक पोल्ट्री में जितना जगह लगता है उसका 5% जगह में उतना मीट बना देगा। और इमिशन जो होगा वो इमिशन जो होगा ये एक भी कम होगा, और पॉल्यूशन जो होगा पॉल्यूशन भी कम होगा। तो हर तरह से ये फिर ये चूंकि सेफ इन्वायरमेंट में बनता है, इसीलिए इसमें कोई पैथोजन होने का, जैसे कोई जैसे बर्ड फ्लू अगर होने का वो चांस भी खत्म हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के ये मीट जो है, खैर सिंगापुर अब plant-based वाला तो यहाँ पर आएगा तो वो आ ही जाएगा। अब एनिमल वाला धीरे धीरे करके देखा जाता है कि नहीं आता है।
और इसमें एंटीबायोटिक भी नहीं डाला जाएगा जो कि नॉर्मल मीट में डाला रहता है।
सर एनिमल वाला में क्या प्रॉब्लम है जो सारा देश इसको अलाउ नहीं कर रहा है?
आ, कुछ देखिए इसमें कुछ इथिकल इशू तो आ ही जाते हैं, जो लोग कुछ लोग क्वेश्चन उठाते हैं कि आखिरकार सेल भी तो जिंदा है, तो फिर इसको फिर आ, लोगों को मतलब ऐसा आर्गुमेंट दिया जाएगा कि लोग जो सोचेंगे कि ये वेजिटेरियन है लेकिन वेजिटेरियन तो है नहीं, इस तरह का आर्गुमेंट दे करके जब एक बार डिबेट शुरू हो जाएगा तो फिर परमिशन में डिले होने लगेगा, क्योंकि इसको तो उस तरह से बताया ही जाएगा कि एनिमल नहीं कट रहा है, लेकिन कुछ लोगों के लिए तो एक वो फिर भी इशू है कि इसमें सेल तो है जो जिंदा है।
plant based meat एक बार फिर से बता दीजिए सर।
Plant-based meat में आ, जो प्रोटीन है ना, उस प्रोटीन का स्ट्रक्चर को कुछ इस तरह से चेंज कर दिया जाएगा कि वो पूरी तरह से वो लगेगा कि ये मीट है, मतलब एनिमल मीट है, लेकिन वो प्लांट का प्रोटीन होगा, उसमें एनिमल का यूज नहीं है।
ठीक है सर।
आगे बढ़ते हैं हम लोग। यूएस में एक एंटी डोपिंग एक्ट बना है, उसका नाम है Rodchenkov Act. ये Rodchenkov Act जो है ये रशियन नाम जैसा लग रहा है, भी रशियन ही। ये वो पर्सन था जो बताया था कि रसिया की सरकार ऑफिशियली डोपिंग करा रही है। शायद आप लोगों को याद होगा कि रशियन एक न्यूज आया था जिसमें रशियन जो लैब्स हैं उसमें किस तरह से सैंपल को रिप्लेस किया जा रहा था। मतलब रसिया खुद ही अपने एथलीट को डोपिंग करवा रहा था और उनका सैंपल जो है, यूरिन सैंपल, ब्लड सैंपल, कुछ भी, वो चेंज कर दे रहा था और ताकि उसका रिपोर्ट जो है वो सही आए। तो यूएस में कानून बना है जिसमें कि अभी तक क्या होता है कि डोपिंग में कौन फंसता है, डोपिंग में फंसता है एथलीट। लेकिन यूएस ऐसा कानून बनाया है जिसमें कि एथलीट को जो लोग फैसिलिटेट किए हैं उन लोगों को सजा दिया जाएगा और क्रिमिनल केस होगा ये। तो जो वाडा है, वाडा आप लोगों को पता होगा, वर्ल्ड एंटी डोपिंग एजेंसी, इसका कहना है कि हम लोग के पास जो कोड है एंटी डोपिंग का, वो कोड यूनिवर्सली एक्सेप्टेड हो तो ज्यादा अच्छा है। हर कंट्री अपना अपना अगर कोड बनाने लगेगा, जैसे यूएस बनाया है, तो हमारा अथॉरिटी जो होगा वो कमजोर होगा। तो ये थाउजेंड से ज्यादा एथलीट को रसिया डोपिंग कराया था और इस कारण से उसको विंटर ओलंपिक साउथ कोरिया में बैन किया गया था।
इंडिया में भी एक लॉ बनाने का बात चल रहा है एंटी डोपिंग। प्रोबेबली आप लोग डोपिंग समझ रहे होंगे, तो अगर नहीं समझ, किसी को समझ है तो हमको हाथ उठा के बताइएगा। तो ये जो होगा इंडिया में जो है वो डोपिंग को क्रिमिनलाइज करने का एक बिल, मतलब एक प्रपोजल है। तो लेकिन इसमें बोला जा रहा है कि जो क्रिमिनल जो ये होगा, जो सैंक्शंस होगा, वो सैंक्शंस वही होगा जो वाडा करवाता है। आगे चल, एक है बीमारी वैसोप्लेजिया। वैसोप्लेजिया में क्या होता है, हार्ट के जो मसल्स, जो ब्लड वेसल्स होते हैं, ब्लड वेसल्स वो पैरालाइज हो जाते हैं। सॉरी, ब्लड वेसल जो होते हैं वो पैरालाइज हो जाते हैं। तो इसके कारण से लो ब्लड प्रेशर होता है और पेशेंट का डेथ भी हो सकता है। कुछ बायोलॉजी का टर्म था इसलिए हम इसको रखे यहाँ पर कि ये इसमें देखा ये गया है कि जिन लोगों में ऐसा होता है, कार्डियक सर्जरी के बाद ऐसा होता है, उनमें इंडोथेलियल प्रोजेनिटर सेल और हेमाटोपोएटिक स्टेम सेल जो होते हैं वो आ, कम कम देखे जाते हैं। तो ये एक तरह से एक, एक प्रीकर्सर है, बायोमार्कर है कि ये इस पर्सन में वैसोप्लेगिया प्लेजिया जो होगा वो डेवलप होगा। अब लोग बता सकते हैं क्या ये हेमाटोपोएटिक सेल जो होता है स्टेम सेल, ये कहाँ मिलता है? हेमाटोपोएटिक स्टेम सेल्स अगर आपको ढूंढना हो बॉडी में तो कहाँ जाके ढूंढेंगे हेमाटोपोएटिक स्टेम सेल्स? भारती बोलिए,
सर लीवर में।
अनिमेश बोलिए,
हार्ट शायद सर।
ममता बोलिए।
सर ये बोन मैरो में।
बोन मैरो में देखिए, सब आप लोग को जानना चाहिए। तो ये बोन मैरो में जो हेमाटो, हम डिटेल बता रहे हैं, हेमाटो आ, वो जो आ, भारती बोल रही थी ना, वो आ, हे, हेपैट उसका स्पेलिंग है, हेपैट, हेपैटो। तो हेपैटो अगर होता तब लीवर होता, ये हिमैटो है। हिमैटो मतलब ये हो जाएगा ब्लड से कुछ ना कुछ इसका रिलेशनशिप होगा।
तो वही सेल है हिमेटोपोएटिक सेल जिसे ब्लड सेल्स बनते हैं, यानी कि यही वो सेल है, ध्यान से सुनिए, हेमेटोपोएटिक स्टेम सेल्स जो है इसी सेल्स से डब्ल्यूबीसी भी बनता है, इसी से आरबीसी भी बनता है, इसी से प्लेटलेट्स भी बनते हैं। ये सारा का सारा ब्लड, मतलब आप ऐसे समझिए कि आरबीसी तो हमारा, चलिए क्वेश्चन और पूछते हैं, आरबीसी जो होता है कितना दिन उसका उसका लाइफ होता है, आरबीसी का लाइफ? भारती बोलिए।
120 डेज।
120 डेज, ठीक है। चलिए एक और क्वेश्चन पूछेंगे, ये आरबीसी जो होता है वो डेथ कहाँ हो जाता है, इसका डेथ होने के बाद कहाँ चला जाता है? ज्यादा स्पेसिफिक पूछ रहे हैं, what is graveyard of RBC? Meera?
Spleen.
हाँ, स्प्लीन। और ये लीवर भी, ये जो मरा हुआ जो सेल होता है उसको यूज करता है, उसका आयरन को यूज करता है। तो ये आरबीसी तो मरता रहेगा, तो पैदा कहाँ से होगा? पैदा होगा ये हेपेटोपोएटिक सेल जो होंगे, इसी से ये सेल पैदा होगा। प्लेटलेट भी का, का भी ज्यादा एक सप्ताह का टाइम होता है, तो वो भी कहाँ, ये भी यही होगा। तो हम एक क्वेश्चन एक्चुअली डालने के पीछे रीजन भी यही था कि कुछ कुछ वर्ड्स है वो समझा देते हैं। तो आ, बाकी पढ़िएगा, कुछ कुछ बायो का क्वेश्चन आ रहा है और बीपीएससी में कहीं बाई चांस, तो फिर ऐसा ना हो कि अफसोस हो जाए, तो ध्यान रखिएगा जो बोल रहे हैं। ऐसा देखा गया है कि जब लोगों को इन्फ्लुएंजा होता है,
सर ये अ, सर ये जो एंडोथीलियल प्रोजेनिटर सेल्स है, ये क्या वो ब्लड वेसल्स के लिए है?
ये, ये टिश्यूज को ये करता है, आ, एक मिनट इसमें लिखा हुआ है, बता दे रहे हैं। हाँ, ब्लड वेसल्स के लिए है,
सर ये डैमेज टिश्यू रिपेयर के लिए दिखा रहा है।
वो रिस्पेक्टिवली लिखा है ना, हेमाटोपोएटिक डैमेज टिश्यू और एंडोथेलियल जो है वो ब्लड वेसल के लिए है, मतलब रिस्पेक्टिवली वर्ड है यहाँ पे, haematopoietic damage tissue, endothelial, inner lining of blood vessels respectively.
ठीक है, तो ये बोन मैरो में रहते हैं ये सेल्स। आगे बढ़ते हैं हम लोग। जब इन्फ्लुएंजा लोगों को होता है तो जैसे फ्लू जिसको बोलते हैं, तो ये तो वायरल है, लेकिन लोगों का डेथ एक्चुअली इन्फ्लुएंजा से नहीं होकर के वो bacteria के कारण होता है, ये देखा गया है। जैसे कि आप लोग को याद होगा कि स्पेनिश फ्लू हुआ था। स्पेनिश फ्लू किस ईयर में हुआ था? बोलिए भारती, बोलिए।
2005 में सर।
नहीं नहीं, तो फाइव के आसपास तो थ्री में हुआ था, सार्स वन हुआ था। बहुत आसान क्वेश्चन पूछे हैं लेकिन बहुत ही आसान। खैर ममता बोलिए।
सर ये वर्ल्ड वॉर के बाद ये नाइनटीन ट्वेंटी, एटीन से ट्वेंटी के बीच हुआ था, नाइनटीन ट्वेंटी
1918 में ही हुआ था, ठीक है। तो 1918 में हुआ था स्पेनिश फ्लू। तो स्पेनिश फ्लू से लोग मरने के जगह में लोग मरे बैक्टीरियल डिजीज से मरे, स्पेनिश फ्लू के बाद जो हुआ। तो ये बात उठ, उठ रहा है यहाँ पे कि आखिरकार एस फ्लू होता है तो फिर लोग मरते bacteria से क्यों है, उसका एक इन्वेस्टिगेशन हो रहा है। तो ये आ, कुछ बातें सामने आई है। बातें सामने ये आई है कि जैसे लंग्स है ना, तो लंग्स को अगर ये डैमेज करता है फ्लू, हम थोड़ा समझाने की कोशिश कर रहे हैं, अगर ये फ्लू डैमेज करता है तो जैसे लंग्स में ब्लीडिंग शुरू हो जाएगा, तो अंदर से ब्लड आने शुरू हो जाएंगे, तो यहाँ पर जो bacteria होगा उसको ज्यादा न्यूट्रिशन मिलने लगता है। तो bacteria जो होंगे उनको विटामिन सी और एंटीऑक्सीडेंट ये सारे के सारे मिलने लगते हैं। तो एक तो उसको ये फायदा है। दूसरा बात है कि वहां जो का जो एनवायरनमेंट होता है उसे अडाप्ट करने के लिए एक एंजाइम में bacteria निकालता है, H T R A. H T R जो है ये इम्यून सिस्टम को वीक कर देता है, तो bacteria को डबल फायदा है, इम्यून सिस्टम वीक और आ, दूसरी तरफ में इन्वायरमेंट में ही इसको न्यूट्रिशन मिल गया। तो इस कारण से ये इन्फ्लुएंजा के बाद में बैक्टीरियल प्रॉब्लम्स होते हैं। अब दो आर्टिकल ऐसा है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको जरूर पढ़िएगा आप लोग। ये जो है ये आ, हम आपसे लोग से बात करेंगे। हमको बताइए Antimicrobial resistance ये क्यों होता है, क्या क्या रीजन है? बहुत से रीजन हो सकते हैं, तो आप लोगों से थोड़ा सा बात करके समझते हैं, क्योंकि ये कभी लिखने भी आ सकता है कि इसके बारे में बताइए, इसका सोल्यूशन बताइए। Antimicrobial resistance, लगता है आप लोग इसको समझ नहीं पाए, आ, शायद टेक्निकल टर्म होने के कारण। ये मुद्दा ये है कि why there are drug resistant microbes, drug resistant microbes, इसी को बोल रहा है antimicrobial resistance. Antimicrobial that is antibiotic, antifungal, antiparasite, कुछ भी। पूजा बोलिए।
सर, एक रीजन है कि मतलब जब अगर अच्छे से ट्रीटमेंट नहीं लेने पर वो मतलब ड्रग रेजिस्टेंट हो जाता है तो।
हाँ, एक रीजन है कि अगर हम पूरा एंटीबायोटिक का कोर्स नहीं लेते हैं तो ड्रग रेजिस्टेंस होता है, ठीक है, एक रीजन तो सही है। अनिमेश कुछ और बोलना है?
रैंडम म्यूटेशन से भी हो सकता है।
रैंडम म्यूटेशन से भी हो सकता है, हो सकता है। हम ममता क्या बोल रही है?
सर बहुत ज्यादा एंटीबॉडी, एंटी, एंटीबायोटिक्स का यूज करके वो एंटीबायोटिक मेडिसिन यूज करने की वजह से भी होता है। फिर हॉरिजॉन्टल ट्रांस ट्रांस ट्रांसमिशन के कारण भी रेजिस्टेंट आ जाता है। जैसे हम लोग अ, कुछ भी खाते हैं जो जिसमें एंटीबॉडी एंटीबायोटिक यूज किया गया है तो उसके कारण भी होता है।
हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन बोल तो दी लेकिन एक्सप्लेन तो नहीं की।
सर जैसे कि अ, अ, जैसे कोई bacteria मेरे अंदर है और दूसरा कोई bacteria है वो, वो खाए तो वो उसका उसमें जो रेजिस्टेंट पावर है वो उस bacteria में आ गया, तो इससे भी होता है।
अच्छा ठीक है, ठीक है। देयर आर वेरियस रीजंस, और इसको ये सब चीज आप इतना अच्छा से पढ़िएगा कि कम से कम 150 वर्ड और 250 वर्ड लैक तो हमेशा आप लोगों को रेडी रहना चाहिए। तो एक तो ठीक है, एक जो पूजा बताई कि अगर हम लोग कोर्स नहीं पूरा करें तो ये particularly this is true for TB. Tuberculosis में क्या होता है कि हम कोर्स नहीं पूरा करते हैं, bacteria बचा रह जाता है कुछ, और, और वो जो होता है वो रेजिस्टेंट bacteria ही होता है। तो ठीक, एक रीजन हुआ। दूसरा बात यह है कि म्यूटेशंस तो रैंडम म्यूटेशंस हो सकते हैं, लेकिन ये मेजर कॉज नहीं है ये। अब बात यह है कि indiscriminate use of antibiotic, this is responsible. Indiscriminate, कुछ भी हुआ, सर्दी खांसी हुआ, डॉक्टर दे दिया एंटीबायोटिक, जाके खरीद के लाके खा लिए, तो इससे क्या होता है कि bacteria जो होते हैं वो बार बार एक्सपोज होते हैं एंटीबायोटिक से, तो वो एंटीबायोटिक ये Antimicrobial resistance जो है वो उनमें डेवलप हो सकता है। तो डेवलप का, का पीछे रीजन जो है that is natural selection, कि वही बचते हैं जो कि उस ड्रग को झेल जाते हैं। और भी है, अब हम, हम गिना रहे हैं और जैसे क्या, use of antibiotic in animal husbandry. ये जो हम लोग, जो मुर्गा कभी पालने वालों को देखिएगा पोल्ट्री में, तो पोल्ट्री में वो एंटीबायोटिक वो लोग पिलाते हैं उन लोगों को, डॉक्टर डॉक्टर से पूछने की जरूरत नहीं, पिलाते ही हैं, मतलब पिलाते ही है, कोई शक ही नहीं है। तो वो जो एंटीबायोटिक उनको पिलाते हैं और वो, वो वहाँ से स्पिलेज, स्पिलेज का मतलब हो गया वो जमीन पर भी गिरेगा या मुर्गा से, और जब काटा जाएगा तो उसका ब्लड से पानी, पानी से फिर वो जब जाएगा एक बार पानी निकलेगा तो वो सारा का सारा एरिया में वो एंटीबायोटिक्स को, क्योंकि एंटीबायोटिक जरूरी नहीं उसका मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर बॉडी में जाकर के वो चेंज हो गया हो, तो वो पूरा का पूरा जो इकोसिस्टम है, जो वाटर है, उस वाटर को में जो माइक्रोब्स होंगे उनको वो Antimicrobial रेजिस्टेंट कर देगा। और भी है, और भी है जहां पे एंटीबायोटिक बनते हैं वहां पर भी जब वहां जो लोग पानी यूज करते हैं उसका जो वेस्टेज जो निकलता है ड्रेनेज से, उस ड्रेनेज में अच्छा खासा परसेंट होता है। एक तो स्टडी में आया था कि एक दिन में जितना वो लोग का वेस्टेज निकल रहा था उसमें फोर्टी थाउजेंड लोगों का मतलब पर डे इलाज हो सकता है उस एंटीबायोटिक से। तो उतना एंटीबायोटिक वो तो खुद भी रिलीज कर देते हैं। तो इन्वायरमेंट में जो एंटीबायोटिक जा रहा है वो एंटीबायोटिक जो है एंटी, एंटीबायोटिक हम बोल रहे हैं, बट आप लोग अगर ऐसा क्वेश्चन पूछेगा तो Antimicrobial ही लिखिएगा, anti fungal, anti protozoal included. तो दो आर्टिकल था इस हम दोनों को ही रहने दिए क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये आपको हमेशा इसके लिए रेडी रहना चाहिए। तो करीब करीब 35% ऑफ, ऑफ ह्यूमन इन्फेक्शन जो है वो अवेलेबल मेडिसिन उन पे काम नहीं करते। करीब करीब 7 लाख लोग हर साल मर जाते हैं क्योंकि कोई भी antibiotic, antiviral, antiparasitic, antifungal उन पे काम ही नहीं करता। और सेकेंड लाइन और थर्ड लाइन, थर्ड लाइन मतलब कि जिसको हम लोग बोलते हैं कि लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस, इसके बाद कोई एंटीबायोटिक नहीं बचा, वो जो है उसका, उसको भी डबल होने वाला है उसका resistance. तो खैर, तो बहुत सारे रीजन है, पढ़ते हैं हम लोग, misuse and over use, human, livestock, agriculture.
कंज्यूम करने के बाद 80% जो एंटीबायोटिक ड्रग है वो उसी मॉलिक्यूल में वो एक्सक्रेट, एक्सक्रेटा में वो निकल जाएंगे, यानी कि अब वो जा गए, वो, वो सिस्टम में आ गए, फिर सिस्टम में आ गए अगर आ, मतलब कि वो ड्रेनेज में आ गए, अब ड्रेनेज में आ गए सीवेज में, अब सीवेज होगा ट्रीटमेंट होगा, ट्रीटमेंट होगा तो वहाँ bacteria खत्म हो जाएंगे। लेकिन इंडिया में सीवेज जो होता है थर्टी थर्टी सेवन परसेंट ही सीवेज का ट्रीटमेंट होता है, बाकी तो गया पानी में। और हम बता दिए forty, forty thousand percent daily वाला कहानी हम सुना दिया अभी। अगर वाइल्ड लाइफ जो है वो अगर कांटेक्ट में आता है इस वाटर का, तो वो क्या होगा, उसके अंदर में भी एंटी, Antimicrobial resistance होंगे, और वो कुछ ऐसा bacteria को या फंगस को वो हार्बर करने लगेगा जिस पर कि वो, वो का, वो काम नहीं करेगा एंटीबायोटिक। तो नेचुरली हम जब कांटेक्ट में आएंगे उस एनिमल का तो हमको भी ले जाएगा वो। मतलब कहने का मतलब है कि पानी बह के वो जंगल में गया, जंगल में गया और जंगल में एक सोचिए एक मोर पिया और हम मोर को मार के खा के खाने लिया, तो मोर पिया तो मोर के अंदर में कुछ bacteria कुछ ऐसे आ सकते हैं जो उसके रेजिस्टेंट हो। हम मोर को खाने गए और वो bacteria हम, हम, हमारे अंदर में आ गया। तो अब उसे डील करने के लिए कुछ प्रोग्राम हुआ है जिसको कि United Nation environmental programme programme बनाया है। उसको एक प्रोग्राम को बोलते हैं हम लोग one health, one health AMR global action plan. तो वन हेल्थ में क्या होता है कि हेल्थ के लिए होलिस्टिक अप्रोच लेंगे, मतलब ये नहीं कि हर बार एंटीबायोटिक बनाने चल दिए, नहीं, पूरा एनवायरनमेंट देखेंगे कि हम मिसयूज कर रहे हैं, चलो इसको कम कर देते हैं, यहाँ पे काम करेंगे। फिर हम देखेंगे कि हम आ, सीवेज में जा करके वहाँ पे जाकर ट्रीटमेंट कर दें। हम देखेंगे कि हम जो वाइल्ड लाइफ है उसके साथ कांटेक्ट हमारा कम हो जाए। हेल्थ को के लिए होलिस्टिक अगर एक अप्रोच लेंगे तो इसको बोलते हैं वन हेल्थ। तो वन हेल्थ प्रोग्राम में इस प्रॉब्लम को डील करने का कोशिश किया जा रहा है। ये एक आर्टिकल था सेम टॉपिक पे, थोड़ा कुछ लूसिड वे में था तो हम रहने दिए इसको आप, आप लोग के पढ़ने के लिए। तो नया एंटीबायोटिक, बात यह है कि एक, एक रास्ता और भी है कि नया एंटीबायोटिक बना देते हैं। मान लीजिए कि कुछ कोई एंटीबायोटिक है जैसे कोलिस्टीन है, अभी थर्ड, ये थर्ड लाइन का है, तो कोलिस्टीन है, कोलिस्टीन जो है रेजिस्टेंट हो जाएंगे bacteria, तो ठीक है हम नया बना देंगे। बट नया, नया बनाने में तो इन्वेस्टमेंट आएगा ना, इन्वेस्टमेंट आएगा और कंपनियां करेंगी नहीं। क्यों नहीं करेंगी? क्योंकि उनको पता है कि इनको जैसे हम एंटीबायोटिक बनाएंगे, ये एंटीबायोटिक भी दो साल में ये इसके ये भी रेजिस्टेंट कोई ना कोई हो जाएगा, तो मेरा दो साल के बाद मेरा कौन कर देगा मेरा एंटीबायोटिक। तो प्रॉब्लम्स जो है वो कई सारे हैं।
चलिए आगे बढ़ते हैं। डॉल्फिन और वेल्स जो है ये थोड़ा वाइल्ड लाइफ का था आर्टिकल।
सर,
हाँ बोलिए। हाँ।
हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल ट्रांसमिशन एक बार बता दीजिए।
वर्टिकल ट्रांसमिशन तो बहुत आसान है। हम लोगों को अपने मदर फादर से कुछ जीन मिल गए हैं, उस जीन के कारण हम लोग बहुत सारे bacteria से लड़ लेते हैं या असर ही नहीं होता उनका हमारे ऊपर में। दिस इज वर्टिकल ट्रांसमिशन। तो इट इज क्वाइट इजी, कोई, कोई बात ही नहीं है इसमें। तो, अ, जैसे मान लेते हैं कि, अ, कभी-कभी आप देखे होंगे कोई सी एनिमल को कोई डिजीज होता है और हम लोगों को नहीं होता, एनिमल को है तो है, हमको नहीं होता। तो हमको क्यों नहीं हो रहा है? हम कहीं ना कहीं से हम रेजिस्टेंट है, क्यों? क्योंकि हमारे मदर फादर हम लोग को ऐसा जीन दे दिए। खैर, हॉरिजॉन्टल थोड़ा सा यूनिक है जो bacteria में होता है। Bacteria क्या करते हैं, अगर ये डिवाइड करेंगे bacteria, यहाँ से डिवाइड करके अगर bacteria दो bacteria हो गया तो फिजन, तो ये जो हुआ ये दोनों में ही वो सेम जीन होंगे और वो दोनों ही रेजिस्टेंट होंगे। दिस इज वर्टिकल, एक से दो बना और वर्टिकल ट्रांसमिशन हुआ। लेकिन bacteria में एक बहुत हॉरिजॉन्टल टाइप का ट्रांसमिशन होता है कि दो bacteria पास आएँगे और पास आएँगे और ये जो है ये लेफ्ट वाला bacteria ये जो है ये किसी भी तरह से ये रेजिस्टेंट हो गया है कोलिस्टिन से। कैसे रेजिस्टेंट हुआ है? क्योंकि ये गंगा नदी में था, गंगा नदी में था तो यहाँ पे कोलिस्टिन बह रहा है, बह रहा है तो रेजिस्टेंट हो गया। मतलब अब ये प्रोसेस रेजिस्टेंट मतलब उस सेंस में होगा कि हजारों bacteria थे, लेकिन ये जो था इसमें एक जीन था जिससे इसको बचा लिया, एक जीन था जिसको बचा लिया। तो ये अब ये खाली बच्चा पैदा किया देखा जाए तो, बाकी तो मर गए, और इसको बहुत मजा आया कि सब मर गए, अब खाली मेरा और मेरा बच्चा लोग रहेगा। तो ये कई सारा ये बनाया, ये bacteria बनाया। दिस इज वर्टिकल ट्रांसमिशन। लेकिन एक bacteria इसको ये पानी एक बाल्टी उठा करके कोई आचमन करने के लिए वो ले गया और साउथ लेके चला गया कावेरी का, मतलब वहाँ गंगा से उठा के वहाँ ले गया, कावेरी में पानी गिर गया, वहाँ का एक bacteria बगल में है, ये bacteria को इसमें वो जीन है जिसको बचा रहा है, इसमें नहीं है। तो ये दोनों पास आते हैं और कनेक्शन बनाते हैं, और बनाने के बाद ये अपना जीन जो होगा इसमें ट्रांसफर कर देगा, या इसमें अगर कुछ खास हो तो ये इसमें ट्रांसफर, ये आपस में समझ लेता है कि इसमें क्या कमी है। तो ये जो है ये यूनिक हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन है। मतलब हम अपने हस्बैंड वाइफ एक दूसरे को अगर जीन ट्रांसफर कर पाते, या भाई बहन एक दूसरे को जीन ट्रांसफर कर पाते, पड़ोसी को हम कर पाते जीन ट्रांसफर। अरे जैसे एक आदमी अगर ऐसा होता है इस दुनिया में तो कोई जो बच जा रहा है असिम्टोमेटिक कोरोना केसेज, वो बोलते हैं अरे आओ आओ मेरे पास आओ और ट्रांस-, ट्रांसफर जाओ, तुमको भी नहीं होगा। तो वो दिस इज हॉरिजॉन्टल, bacteria में होता है, ह्यूमन बीइंग में नहीं होता।
क्या ह्यूमन बीइंग में कराया जा सकता है? हाँ निमेश बोलिए।
सर बोन मैरो ट्रांसप्लांट से शायद कर सकते हैं।
नहीं, बोन मैरो ट्रांसप्लांट सही एग्जांपल नहीं है,
ए, एक सर वो एचआईवी का पेशेंट क्योर हो गया था ना बोन मैरो ट्रांसप्लांट करने से।
वो एग्जांपल नहीं है, वो गलत, वो, वो इसमें फिट नहीं, फिट नहीं हो रहा है कुछ।
अच्छा।
हाँ ममता।
ये सर करवाया जा सकता है, जैसे कि वो कोई वैक्सीन देते हैं तो वो जैसे हेपेटाइटिस बी वाला जो हुआ था।
नहीं नहीं, आप लोग मेरा क्वेश्चन से भटक गए।
तो उससे
हम क्या बोल रहे थे, हॉरिजॉन्टल ट्रांसफर ट्रांसमिशन हो सकता है। अच्छा अनिमेश एक बार और चांस मांग रहा है, बोलिए अनिमेश।
सर वो एंटीबॉडीज जो प्लाज्मा दिया जा रहा है सबको।
नहीं नहीं, आप, ए, अच्छा वो क्वेश्चन पूछ लिए, ज्यादा क्लैरिटी हो जाएगा। देखिए हम बोले हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन हो, होगा कि नहीं होगा, हम यहाँ पे दिखा क्या रहे हैं, थोड़ा समझिए बात। कहाँ गया ड्राइंग, हम दिखा क्या रहे हैं, हम दिखा रहे हैं कि ये अपने अंदर से एक जीन डाल दिया यहाँ पे, ये जीन डाल दिया यहाँ, तो इससे क्या हुआ कि जब यहाँ पे कोलिस्टिन गिरा तो इस जीन के कारण, इस जीन के कारण कुछ ऐसा प्रोटीन बन गया है, कुछ ऐसा कुछ बन गया है कि ये अब कल तक ये मर जाता कोलिस्टिन से, अब नहीं मरेगा क्योंकि इसमें से एक ऐसा जीन है जिसको बचा लिया। तो हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन में जब हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो आपको हमेशा ये दिमाग में रखना पड़ेगा कि ये जीन का ट्रांसमिशन है, तो आप प्लाज्मा दीजिए या बोन मैरो दीजिए, आप जीन नहीं दे रहे हैं, ठीक, तो आप हॉरिजॉन्टल को जस्टिफाई नहीं कर सकते इसमें। आतुफा बोलिए,
सर वो हेला सेल से जो ट्रीट किया जा रहा था क्या उसको ले सकते हैं इसमें? वो एक
थोड़ा मुझे याद दिलाइए।
सर एक हेनरिटा लैक करके थी ना जिनका मतलब हेला सेल जो बोला जा रहा था उससे ट्रीट किया जाता उनका वो सर्वाइकल कैंसर जो हुआ था उससे टिश्यू लेके उसको कल्चर मीडिया में ग्रो करा के जो बनाया गया था एंटीबॉडी था शायद या क्या ऐसे ही कुछ था सर पूरा ध्यान नहीं आ रहा है बट ऐसे ही था हेला सेल था वो।
हम्म। अगर एंटी, अगर कुछ एंटीबॉडी बनाया गया था तो नहीं होगा अभी, मतलब अभी भी हिट नहीं हुआ है उस जगह पे। कोई हिट, कोई हिट कर रहा है क्या अब, जब काफी हिंट दे दिए।
अच्छा।
अच्छा आप लोग अब
स्टेम सेल्स।
हाँ स्टेम सेल्स स्टेम सेल ही था शायद सर वो हेनरिटा सर प्रॉपर याद ही नहीं आ रहा है।
थोड़ा नहीं, इस टाइम है, समझ गए, लेकिन वो मुद्दा बात बना नहीं। आ, अच्छा अब हम बोल रहे हैं, देखिए
सर थोड़ा और हिंट दीजिए ना।
अब कितना हिंट दे, अब तो अफसोस होगा, अब तो हम बोलेंगे और अफसोस होगा आप लोगों को। देखते हैं, ये एक बच्चा है, अब बोलिएगा मत है ना, क्योंकि अब तो याद आ जाएगा तुरंत, हमको पता है। ये एक बच्चा है, इसका माइटोकॉन्ड्रिया में एक, एक जो, अ, जीन है वो जीन डिफेक्टिव है।
तो किसी का ला करके इसमें घुसा दिया साइड से। हम हम ममता क्या बोल रही है?
सर थर्ड पेरेंट बेबी वाला सर।
हाँ, थर्ड पेरेंट बेबी वाला हुआ ना, उसमें क्या है, उसमें वर्टिकल ट्रांसमिशन तो है नहीं, माँ बाप से तो नहीं आ रहा है, साइड से कहीं से आ रहा है। तो हम लोग जो भी जेनेटिक इंजीनियरिंग कर रहे हैं वो सारे के सारे हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन है। अगर खास करके मतलब और अगर बेहतर एग्जांपल लेना है तो किसी पार्ट का, किसी पार्ट का अगर जेनेटिक इंजीनियरिंग करके उसको ठीक करते, मान लीजिए थोड़े के लिए कि पेनक्रियाज में अगर हम लोग कोई जीन डाल करके पेनक्रियाज को, अ, वो, को ठीक कर देते हैं तो ये क्या हुआ, हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन हो गया। तो हाँ तुफा,
सर डिजाइनर बेबी इसका एक एग्जांपल हो सकता है क्या?
हाँ डिजाइनर बेबी हो सकता है, लेकिन थोड़ा सा हम क्वालिफाई करेंगे इसको।
सर
हम
सर और एक भी तो हो सकता है वो जो येस्कार्टा जो कैंसर ट्रीटमेंट के लिए जो जीन का वो
एस्काटा, एस्काटा में जीन, जीन डाल रहा था।
सर सेल जो टी सेल्स था उसको अ, वो स्ट्रांग कर रहा था।
नहीं, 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 आप लोग, आप लोग हमको लगता है कि अभी भी फॉलो नहीं कर पा रहे मेरा बात। देखिए, हम ये एग्जाम्पल इसका वही हो सकता है जिसमें बेबी बन चुका है, ठीक, और एम्ब्रायो कम से कम बन चुका है, और उसके बाद उसका जीन में आप, आप चेंज करें, या, या ग्रोन पर्सन है, ग्रोन पर्सन, और ग्रोन पर्सन में आप क्या कर रहे हैं, उसमें जाके जीन ही चेंज कर दे रहे हैं। तो जीन अगर आप चेंज कर दे रहे हैं और वो उस कारण से वो ठीक हो जाए, तब बोलेंगे कि ये हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन है। देखिए, हम डिजाइनर बेबी में, में एक तरह से है भी, एक तरह से नहीं भी है, इसलिए ना क्योंकि इसमें अगर स्पर्म के और ओवम के लेवल पे अगर करेंगे, अगर काम कर रहे हैं, तो इसको नहीं बोल सकते कि आ, ये हॉरिजॉन्टल ही हुआ, क्योंकि बच्चा बना नहीं है अभी। और लेकिन आगे हम हम ये बोलना चाह रहे हैं, मान लीजिए किसी को कोई बीमारी का हमको नाम ऐसे याद नहीं आ रहा, मान लीजिए किसी को ब्लड कैंसर है, उसका बोन मैरो में डिफेक्ट है, और बोन मैरो में क्या किए आप, बोन मैरो में कुछ ऐसा चेंज किए, चेंज कैसा किए, जीनेटिक, आप एक वायरस, एक वायरस डाल दिए, वायरस में एक जीन डाल दिए, और वो वायरस वो इन्फेक्ट करता गया बोन मैरो का सेल को, और वो जीन उस बोन मैरो में जाता चला गया। अब इसके बाद क्या हुआ, कुछ दिनों बाद वो पर्सन जो है वो ठीक हो गया, अब उसको प्रॉब्लम्स नहीं आ रहे हैं। तो दिस इज हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन। तो नेचुरली तो हमारे यहाँ पे हो, मतलब ह्यूमन बीइंग होता नहीं है, लेकिन आर्टिफिशियली अगर आप, हम बात बोल रहे हैं कि ये तभी हॉरिजॉन्टल बोलेंगे जबकि आ, मतलब जीन का सेट हमारे पास आ चुका है और आने के बाद हम उसमें कट पेस्ट कुछ कर दे रहे हैं।
सर लेकिन येस्कार्टा भी तो जीन थेरापी है ना सर। टी सेल्स का जो हम लोग आ, उसको सेल को
भी आप बात को टी सेल्स में आप जब उसको डाल रहे थे एस्काटा,
उसका जीन को चेंज कर मतलब जीन को एडिट ये कर रहे थे।
हाँ एस्काटा में हो जाएगा। अभी याद आया एस्काटा में क्या है, एस्काटा में टी सेल्स को निकालते हैं। हाँ, यस, एस्काटा एक अच्छा एग्जांपल हो सकता है। टी सेल्स को निकालते हैं, टी सेल्स को मैनिपुलेट करते हैं, उसमें उसमें जेनेटिक चेंजेस करते हैं, और वो क्या करता है उसके बाद, उसके बाद जब वो अंदर जाता है तो फिर वो जो कैंसर है उससे फाइट करना शुरू कर देता है। तो टी सेल्स में जेनेटिक चेंज हो चुके हैं, तो हम बोलेंगे कि यस इट इज हॉरिजॉन्टल। लेकिन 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 एक क्वालिफाइड है इसमें, <laughs> एक एक, एक प्रॉब्लम आएगा, हम तो उसको हमको एक्सप्लेनेशन देना जरूरी है कि ये ये सारा का सारा एग्जाम्पल नहीं चलेगा। ये चलेगा क्या, वो माइटोकॉन्ड्रिया वाला ही चलेगा। क्यों चलेगा? क्योंकि ट्रांसमिशन जब आप किए तो ट्रांसमिशन अगला जनरेशन में जाना चाहिए। अगर ये नहीं जाएगा तो इस ट्रांसमिशन का कोई वैल्यू नहीं है। अगर आप बोल रहे हैं ये हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन है तो, तो हॉरिजॉन्टल में यहाँ पर क्या होगा, जो जर्म सेल्स होंगे, जो ओवम बनाने वाले सेल्स है, वहां पे चेंज करना पड़ेगा, तब आप बोल सकते हैं कंप्लीटली कि ये जो है हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन कंप्लीट है। मतलब एडल्ट, एडल्ट हो का या फिर बच्चा का ही आप जो जिसको बोलते हैं ऊसाइट्स और या फिर एस्पर्मो, एस्पर्मोसाइट्स, वो वहां पे जाके चेंज कर दीजिए ताकि वो आगे बढ़ पाए। खैर नेचुरली ह्यूमन बीइंग में ये नहीं होता है, ये bacteria आराम से काम करते हैं। ठीक, अब, अब यहाँ पे उस बात को दिखा रहे हैं, तब थोड़ा बात मेरा और क्लियर हो जाएगा कि ये जो bacteria था ये जीन लिया, खुद भी प्रोटेक्ट हुआ और इसके बच्चे भी जो होंगे they will all be protected. तो ये हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन का एग्जाम्पल हुआ। चलिए, वो बहुत माथा पच्ची हम लोग किए इसमें, इसमें आसानी आसान नहीं है पूरा बात एक साथ सारे के सारे कंडीशन को मीट करना, क्योंकि आपका एस्कार्टा में भी वो उसी पर्सन तक रह जाएगा, वो आगे जनरेशन में जाएगा नहीं। तो एक तरह से होरे, ऐसा नहीं कि हॉरिजॉन्टल नहीं है, हॉरिजॉन्टल तो है ही है, जीन आप चेंज के हॉरिजॉन्टल तो है ही है, लेकिन उसका परफेक्ट bacteria के साथ एनालॉजी फिट नहीं हो रहा है वो, क्योंकि अगला जनरेशन में जा ही नहीं रहा है। तो bacteria का यूनिक है देखा जाए तो अभी तक।
सर मतलब कि उसका जो फर्दर जनरेशन होगा उसमें वो रन करना चाहिए, मतलब वो वर्टिकल ट्रांसमिशन से ही
मतलब ये नहीं, नहीं, नहीं ऐसा है ना, इसको ये तो चूंकि हाइपोथेटिकल क्वेश्चन था मेरा, bacteria में अब पहले समझ लेते हैं, bacteria में हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन जब होता है तो bacteria को भी मिलता है और उसके प्रोजेनी को भी वो जाएगा। हम लोग जितना सारा बात की है हॉरिजॉन्टल ट्रांसमिशन तो हो रहा है, लेकिन उसका अगला जनरेशन में हम लोग भेजने का कहीं नहीं दिख रहा है हमारा किसी भी एग्जाम्पल में। माइटोकॉन्ड्रिया वाला में एक दिखा था बस, बस केवल माइटोकॉन्ड्रिया वाला जो था, जो एमआरएनए, तो बेटी लड़की को जो होगा, लड़की को वो ट्रांसमिशन होते रहेगा हमेशा के लिए। ये जीन लाइन चेंज हो गया। तो वो माइटोकॉन्ड्रिया वाला एक एग्जाम्पल अच्छा है जिसमें कि हम लोगों को ये सारा का सारा फीचर दिख रहा है। डिजाइनर में भी, में भी दिखेगा, डिजाइनर में भी, में भी वो आगे से वो जनरेशन चेंज हो जाएगा, बट अभी डिजाइनर बेबी में ये श्योर होना पड़ेगा कि एम्ब्रियो बनने के बाद चेंज किया या फिर स्पर्म में किया और ओवम में किया। आगे बढ़ते हैं हम लोग, आगे बढ़ते हैं हम लोग। दिखाया है कि हम लोगों को हमारे अगर टिश्यू को आ, अगर ऑक्सीजन कम मिले तो हमारा टिश्यू डैमेज हो जाएगा, ज़्यादा मिले तो भी डैमेज हो जाएगा। ये दिखाया है कि जो मैमल, जो मैरी, मैरीन मैमल्स है, वेल्स और डॉल्फिन्स, ये जब ऊपर आते हैं तो पूरा ऑक्सीजन से अपने को भर लेते हैं, हाई ऑक्सीजन, और अंदर घुसते हैं घंटों तक सांस बंद करके, तो ये लो ऑक्सीजन में रहते हैं। तो इनका टिश्यू जो है वो टिश्यू हाई ऑक्सीजन और लो ऑक्सीजन में भी अपने को अडेप्ट करके रखा हुआ है। तो कैसे अडेप्ट करके रखा हुआ है उसका एक आर्टिकल है, तो वो आप लोग पढ़ने के लिए है, पढ़, पढ़ सकते हैं आप लोग। उसमें एक जैसे बताया है कि जब वेल डाइव करती है अंदर तो अपना स्प्लीन जो उसको स्क्वीज कर लेती है। स्प्लीन में काफी आरबीसी होते हैं और जब उसको स्क्वीज किया जाएगा तो आरबीसी बढ़ जाएंगे बहुत ज्यादा। तो ऑक्सीजन का अंदर रहने पर जो ऑक्सीजन बाहर से नहीं मिल रहा है तो आरबीसी का वो ऑक्सीजन का सप्लाई कर देगा। पढ़िएगा ये सब, पढ़ना चाहिए, खास करके हम UPSC के लिए सब टॉपिक को हम बिल्कुल मतलब चाहते हैं कि ये सब पढ़िए। हो सकता है आप लोगों को फील हो पूछेगा क्या, लेकिन UPSC बहुत यूनिक है, पूछ, पूछ ही देगा वो। आगे बढ़।
सर एक न्यूज था ना कि अ, वो एक अ, कुछ प्रजाति थी, वो ह्यूमन प्रजाति जो कि वो डाइवर्स थी मेनली, और उन लोगों क्या है, उन लोगों का पाया गया था कि स्प्लीन मतलब कंपैरेटिवली बाकी जो ह्यूमन बीइंग है उन लोगों से ज्यादा है, क्योंकि उन लोग डाइवर्स है तो नीचे जा करके उन लोग शायद डाइव करते होंगे तो उन लोगों को ज्यादा ऑक्सीजन का जरूरत पड़ता होगा।
हाँ। हम्म, हाँ, आया था, आया था न्यूज। इंडोनेशिया का था, ये लोग समुद्र में ही रहता है, वो लोग समुद्र के अंदर ही रहता है, उसी में घर बना के रहता है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। कोरोना वायरस का म्यूटेशंस, तो म्यूटेशंस के बारे में एक स्टडी हुआ है। इस स्टडी में ये बात सामने आया है कि कोरोना वायरस का जो म्यूटेशन है वो उसका ट्रांसमि ट्रांसमिबिलिटी को बढ़ाने में उसका कोई रोल नहीं है। यानी कि जितने सारे म्यूटेशंस का स्टडी किया गया है, ऐसा नहीं है कि कोई ज्यादा तेजी से फैलता है। बोल रहा है कि जितने सारे म्यूटेशन है सब करीब करीब न्यूट्रल है, कोरोना वायरस को कोई फायदा नहीं है, बल्कि कुछ तो कोरोना वायरस के लिए ही खराब है जो म्यूटेशंस हुए हैं। तो अच्छे म्यूटेशंस कोरोना वायरस में, वो इसमें लिखा हुआ है कि कोरोना वायरस के लिए अच्छे म्यूटेशन नहीं हुए हैं, और म्यूटेशन वो अडेप्ट करने के लिए वो कम कर पाया है, हमारा इम्यून सिस्टम उसको फोर्स किया है, उसका, उसको करवा दिया है म्यूटेशन उसका। तो ये म्यूटेशन के रीजन उसका खुद का म्यूटेशन नहीं है, हमारे इम्यून सिस्टम करवा, का करवाया म्यूटेशन है। मतलब कहने का मतलब कि ये बहुत खतरनाक म्यूटेशन अभी तक नहीं आया हुआ है। आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए बहुत सारे आपको पता है कि काफ़ी सारे वैक्सीन्स मार्केट में अब आने ही वाले हैं। तो अभी थर्ड फेज का ट्रायल में काफ़ी टाइम लगता है, जब थोड़े पॉजिटिव रिजल्ट आ जाते हैं तो ये जो हमारे जितने सारे वैक्सीन मेकर है ये लोग यूएस में अप्लाई कर रहे हैं कि हम लोग को इमरजेंसी यूज अप्रूवल दिया जाए, EUA emergency use approval दिया जाए। तो इमरजेंसी यूज अप्रूवल के बारे में आर्टिकल निकला हुआ है। तो जो वहाँ का जो फेडरल ड्रग कंट्रोलर है, फेडरल ड्रग अथॉरिटी, वो जो है वो आ, किस कंडीशन में इमरजेंसी यूज अप्रूवल देगा वो उसको पता है। मतलब कि आ, कानून बने हुए हैं रूल्स कि ये ये पॉइंट्स अगर सही पाए गए, साइड इफेक्ट इतना नहीं होना चाहिए, इफेक्ट इतना होना चाहिए, पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी हो तो हम लोग इमरजेंसी यूज अप्रूवल देंगे। इंडिया से कंपैरिजन करके इसमें बताया है कि इंडिया में भी इमरजेंसी यूज अप्रूवल का बात हो रहा है और हमारा जो ड्रग कंट्रोल है, कंट्रोलर है वो दिया भी है, लेकिन ये बोल रहा है कि मजेदार बात ये है कि इंडिया में कोई लॉ नहीं है या रूल्स कि क्या किस कंडीशन में दिया जाएगा। मतलब कि जहां पर अमेरिका बहुत क्लियर है रूल ऑफ लॉ कि काम किया जाएगा तो किस आधार पर किया जाएगा, इंडिया में कोई रूल नहीं दिख रहा है, मतलब एडहॉक में चल रहा है कि हाँ दे दिए परमिशन। तो पहला जो वैक्सीन था जिसको, पहला मेडिसिन जिसको इमरजेंसी यूज अप्रूवल मिला था, दैट वाज तामीफ्लू। तो जैसे हम बताए ना कि एफडीए का, का स्पेसिफिक क्राइटेरिया है, उसको पता है कि, कि 50% इफेक्टिव होना चाहिए, कम से कम, कम से कम 3000 लोगों पर ट्रायल हो गया हो, कोई सीरियस एडवर्स इफेक्ट नहीं होने चाहिए, ऐसा कुछ है। बट इंडिया में जैसा हम बताएं, इंडिया में ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन फिर भी इंडिया में अप्रूवल दिए गए हैं। तो इसमें थोड़ा उस पॉइंट को ही उठाया है। हम बताएं कि तामीफ्लू जो है वो H one N one infection के लिए वो दिया गया था, इमरजेंसी यूज अप्रूवल था उसका। आगे बढ़ते हैं। यूनाइटेड किंगडम जो है वो वैक्सीन का परमिशन मतलब इमरजेंसी यूज अप्रूवल दिया है और वहां पर वैक्सीन लगना शुरू हो गया है। चाइना और रसिया में भी वैक्सीन लगना शुरू हो गया है।
और दस महीना के अंदर में वैक्सीन रेडी हो गया। ये पहला बार मतलब ये ऐसा हुआ है। अब एक एमआरएनए वैक्सीन के बारे में बात किया है, ये कैसे काम करेगा थोड़ा सा आप लोगों को तो पता है वैसे एमआरएनए वाला, बट हम थोड़ा फिर से रिपीट कर रहे हैं। एमआरएनए वैक्सीन जो होगा वो आर्म में लगेगा, आर्म में लगेगा। इसमें है क्या, एमआरएनए है, एमआरएनए है, एमआरएनए जब जाएगा अंदर सेल को इन्फेक्ट करेगा। हम ममता बोलिए।
सर इसमें था ना कि स्पाइक प्रोटीन का वो आरएनए वो वो यूज करेगा, मतलब उसका वहां से करेगा। तो स्पाइक प्रोटीन में तो अभी जैसे न्यूज आ रहा है कि स्पाइक प्रोटीन का म्यूटेशन हो गया है, तो खैर वो जैसे अभी बोले कि वो म्यूटेशन डेंजरस नहीं है, वो उन्हीं उसी के लिए डेट्रीमेंटल है, तो फिर क्या ये इतना इफेक्टिव होगा जितना वो इसको किया गया, मतलब मतलब सोचा गया है?
होगा, वो होगा, ये जो होगा ये ये ब्रॉड काम करेगा। अब नहीं करेगा तो फिर वो स्पेसिफिक पता चलेगा, लेकिन अभी तक तो ये लोग आ, किया ही होगा सारा का सब, मतलब कुछ म्यूटेशन पे इसका टेस्ट। तो और एक जनरल में है ना, जनरल में है कहने का मतलब है कि इसका इफेक्टिवनेस जैसे 95% है, तो 95% है तो म्यूटेशन में तो खैर चेक नहीं कर रहे हैं, लेकिन जैसे 3000 लोगों को लगाए तो 3000 लोगों को लगाएं और उसमें से 2800 को या 2900 को नहीं हुआ कोरोना, तो नहीं हुआ तो चाहे इसका मतलब है कि जो भी म्यूटेशन हो, लेकिन उतने लोग तो बच गए ना, तो वो तो दूसरा ही रूल पे काम चल रहा है। यहाँ पे म्यूटेशन का कोई कोई खास मतलब नहीं है, क्योंकि उतने लोग बच गए, चाहे कोई भी म्यूटेशन हो वो नहीं इन्फेक्ट कर पाया है। अच्छा, तो ये जो है इसमें होगा क्या, एमआरएनए वैक्सीन लगेगा आर्म में, आर्म में लगेगा तो वहां पे जो वायरस होगा वो वायरस सेल्स को इन्फेक्ट करेगा। आप लोग बता पाएंगे कि कहाँ का सेल को इन्फेक्ट करेगा? हाँ ममता बोलिए।
सर जहाँ पे एसी रिसेप्टर्स होंगे वो, जैसे ग्लोबिलोन
नहीं नहीं, छोड़ छोड़, नहीं, हम बता रहे हैं, आप लोग वो गलती कर रहे हैं, आप समझिएगा थोड़ा। यहाँ पे हम एक सेल बना देते हैं, समझ लीजिए बात को। यहाँ पे भी एक और सेल बनाते हैं, इस सेल पे एसी रिसेप्टर्स है, क्योंकि कंफ्यूजन बहुत होता है, तो यहाँ पे एक वायरस बना दिया, ये वायरस स्पाइक प्रोटीन वाला वायरस है, ये तो क्लियर है कि वायरस यहाँ जाएगा और अगर यहाँ जाना चाहेगा तो इसके पास रास्ता नहीं है, ठीक है। लेकिन एमआरएनए vaccine वायरस नहीं है ना। एमआरएनए vaccine क्या है? आरएनए है, बहुत सिंपल बात है। एमआरएनए vaccine एक आरएनए है। तो ये आरएनए जो है, ये आरएनए तो कि वो इन्फिल्ट्रेट दोनों में कर सकता है, इसमें भी कर सकता है, इसमें भी कर सकता है। तो ये तो बन के, कोरोना बन के तो नहीं आ रहा ना, ये तो आरएनए है। तो आरएनए जो है वो जहां पे जिस स्पॉट में वैक्सीन दिया जाएगा, अगर आर्म में देंगे तो आर्म का सेल को इन्फेक्ट कर देगा। तो आर्म का सेल में घुसा क्या, ये आर्म का सेल, आर्म का सेल में घुस गया ये। अब आर्म का सेल में ये घुसा तो अब आप लोग बताइए कि आर्म का सेल में एमआरएनए घुस गया, ये क्या करेगा? आर्म का सेल में घुस गया एमआरएनए, हाँ निमेश बोलिए।
स्पाइक प्रोटीन बनाएगा।
हाँ, एमआरएनए में कोडिंग है, सीधा सा बात है, कोडिंग है तो एमआरएनए मैसेंजर में क्या तो कोडिंग होता है, बनाना क्या है? तो वो तो सेल देखेगा हमको, अच्छा हमको बनाना है स्पाइक प्रोटीन, तो बना देगा स्पाइक प्रोटीन। अब स्पाइक प्रोटीन वो जैसे बनाएगा वैसे ही सेलुलर अटैक माउंट हो जाएगा उसके ऊपर में। अरे ये तो स्पाइक प्रो, ये तो गड़बड़ चीज है, गड़बड़ है, तो एक तो सेल खुद अटैक करेगा इसके ऊपर में। इसके अलावा अगर ये सेल अपने को डिस्ट्रॉय करेगा तो वो जहां जहां स्पाइक प्रोटीन जाएगा वहां वहां पर ये इसके ऊपर में अटैक होना शुरू हो जाएगा और इस तरह से बॉडी ट्रेंड हो जाएगा। कोरोना तो है नहीं है, ये तो स्पाइक प्रोटीन है केवल, और ये जो है ये बॉडी ट्रेंड हो जाएगा और फ्यूचर में जब स्पाइक प्रोटीन आएगा कोरोना वाला तो उसको अटैक कर देगा। तो ये, ये इसीलिए इसको खैर आर्म में डालेंगे इसको और आर्म मसल सेल्स। हम्म, तो अरे सोचना बहुत पड़ता है।
सर इससे कितना दिन तक रहेगा एंटीबॉडी?
एंटीबॉडी का तो अभी कोई ये नहीं आया है, मतलब कि इफेक्ट इसका वो इफेक्टिवनेस का अभी डेटा हम लोग पास नहीं है, क्योंकि तो दस महीना में तो बना ही है अभी तो, मतलब थर्ड फेज का ट्रायल में दो महीना हुआ होगा और ये लोग तीन महीना में इमरजेंसी यूज अप्रूवल ले लिया है, तो ये अभी नहीं बोल सकते हैं। लेकिन हम लोग ये जरूर जानते हैं कि केवल एंटीबॉडी का मुद्दा नहीं है, मुद्दा तो फिर टी सेल्स का भी है, सेलुलर भी बॉडी माउंट करेगा, मेमोरी सेल्स भी बन सकते हैं, तो वो तो बाद में ही पता चलेगा, वो बाद में पता चलेगा। अच्छा खैर,
सर ये भी तो हो सकता है कि इसके कारण वो, वो बीमार पड़ जाए और वो मर ही जाए।
अच्छा ममता बोल रही है कि इसके कारण बीमार पड़ जाए, मर जाए, आप लोगों को क्या लगता है?
अनिमेश बोलिए।
सर कुछ और हो सकता है, साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं, जैसे अभी फेस पैरालिसिस हुआ चार लोग का, और मरने वाला थोड़ा ज्यादा ओवर एग्जैजरेशन लग रहा है, वो हो नहीं सकता क्योंकि
आ, देखिए इसका इफेक्ट जो होगा वो कोरोना का इफेक्ट नहीं होगा, थोड़ा सा कंफ्यूजन है अभी भी। आ, ये देखिए समझिए बात को, ये कोरोना जो है ये पूरा मशीन है, ये पूरा मशीन है कहने का मतलब इसके अंदर में एमआरएनए है, इसके अंदर में एंजाइम्स है, नहीं एमआरएनए नहीं है, इसके अंदर में आरएनए है, इसके अंदर में एंजाइम है, वो उसको अंदर घुसता है, अंदर घुसने के बाद अपना कॉपी बनाता है, कॉपी बना करके रिप्लिकेट करता है और सेल को हार्म पहुंचाता है। तो इसका सारा का सारा मैकेनिज्म है। इसका हम लोग कर क्या रहे हैं, इसका आरएनए नहीं, इसका एमआरएनए जो बन रहा है उसको हम यूज कर रहे हैं। हम एमआरएनए यूज कर रहे हैं, वो भी करता क्या है, केवल और केवल बना क्या सकता है, स्पाइक प्रोटीन। अगर स्पाइक प्रोटीन बन गया और स्पाइक प्रोटीन घुस ही जाएगा किसी सेल में, एमआरएनए जैसा जितना हम उसको देंगे, तो जितना हम देंगे एक लाख, तो एक लाख स्पाइक प्रोटीन बन जाएगा और एक लाख सेल में अगर घुस ही जाएगा तो तो सेल के अंदर में वो उतना डैमेजिंग ही तो नहीं हो सकता, क्योंकि एक तो क्योंकि यहाँ से वो प्रोलिफरेशन तो नहीं हो रहा ना, वो केवल और केवल सेल जितना सेल में घुसा उतना सेल को इन्फेक्ट कर दिया, उसका प्रोलिफरेशन नहीं हो पाएगा। मतलब कि वो अपना एक से हजार, हजार से दस हजार वैसा नहीं बन पाएगा, क्योंकि पूरा कोडिंग तो उसके अंदर में है ही नहीं, उसके पास तो एंजाइम भी नहीं है। मतलब कहने का मतलब ये है कि एक, एक आरएनए होता, आरएनए एंजाइम एक यूज होता, एंजाइम यूज होता तो फिर एमआरएनए बनता, फिर क्या ए आरएनए का ए आरएनए से फिर एक खुद का एक आरएनए भी बनाता, फिर एक नया वायरस तब तक बन जाता, ये एमआरएनए फिर एक नया वायरस बनाता, तो ये इस तरह से ये काम होता रहता ये। लेकिन पूरा का पूरा मैकेनिज्म तो है नहीं, उसमें तो केवल और केवल स्पाइक प्रोटीन होगा, तो ये कोरोना के इफेक्ट इससे नहीं होगा। देखिए डेथ का जो आप लोग बात कर रहे हैं कि डेथ उसमें होगा, तो डेथ किस, अच्छा आप लोग बताइए किस तरह का वैक्सीन में डेथ हो सकता है, कहीं उसी से बीमार हो गए? अनिमेश बोलिए।
अचीव क्या सर क्या बोलते हैं?
अच्छा हम समझ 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 गया।
प्रोनाउंसिएशन नहीं आ रहा सर।
जो लाइव अटेन्यूएटेड जो वैक्सीन होते हैं, लाइव अटेन्यूएटेड, वो वैक्सीन से डेथ हो सकता है। ये ये जो डेड वायरस हो या इनएक्टिवेटेड जिसको बोलते हैं, इनएक्टिवेटेड वायरस हो या एमआरएनए वायरस हो, इससे वो बीमारी फैलने का कोई भी खतरा नहीं। इसीलिए वैक्सीन डेराइव्ड जो इन्फेक्शन होता है वो हमेशा वो खतरा रहता है वो लाइव अटेन्यूएटेड वायरस से, क्योंकि उसमें वायरस है वो, लेकिन यहाँ पे तो वायरस है ही नहीं, उसका तो एक केवल और एक केवल एक कोड उठा करके वो डाल दिया है बस। तो ये एक तो खतरा वहाँ पे है नहीं। इवन जो अडेनो वायरस से जो बना है, अडेनो वायरस से जो वैक्सीन बना है, इसमें खतरा नहीं है, क्योंकि ये नॉन रिप्लिकेटिंग है, अपने आप को रिप्लिकेट नहीं कर पाएगा। तो रिप्लिकेट नहीं कर पाएगा तो फिर वो हमारे लिए कोई खतरा नहीं है। अच्छा, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो बाकी बातें है एडवर्स इफेक्ट वगैरह, जो बात है कि कुछ लोगों के एडवर्स इफेक्ट देखे गए हैं तो उसके कुछ और रीजन होंगे। ये कोरोना वाला जो मुद्दा है ना, ये नहीं होगा, कुछ और रीजन होंगे। डेथ भी अगर हो रहा हो तो कहीं हो सकता है वो, वो कुछ और जगह पे एमआरएनए कुछ काम कर जाता होगा, तो होने को तो खैर हो सकता है, क्योंकि आ, बहुत सारे मैकेनिज्म बायोलॉजिकल हम नहीं पकड़ सकते हैं कि वो एमआरएनए जो है वो किसके साथ और, लेकिन कोरोना रिलेटेड ये काम ये नहीं करेगा। मतलब पोलियो डेराइव्ड जैसे होता था वैक्सीन डेराइव्ड पोलियो, वो नहीं होने वाला है यहाँ पर। किसी और कारण से कुछ हो जाए तो वो तो अलग मुद्दा है। अच्छा खैर, तो चलिए आगे बढ़ते हम लोग। ये आर्टिकल आप खुद पढ़िएगा, पढ़िएगा, अच्छा आर्टिकल है, the purpose of a vaccine. इसमें राइटर ये लिख रहा है कि जो वैक्सीन है वो वैक्सीन अगर सबको नहीं मिल रहा है और सेलेक्टेड फ्यू को अगर मिलेगा तो यह वायरस को एलिमिनेट करना आसान नहीं होगा। पोलियो का वैक्सीन आने के बाद लिख रहा है कि थर्टीन इयर्स हो गए और उसके बाद जाके इरेडिकेशन हम लोग कर पाए, तो आसान नहीं होगा। अगर कुछ लोग भी छूट जाते हैं तो ये बोल रहा है कि ये मतलब कोई खास फायदा नहीं है। हाँ, इंडिविजुअल प्रोटेक्ट रहेगा, बट पूरा सोसाइटी अगर प्रोटेक्ट कर रहा हो तो मास लेवल पे सबको देना पड़ेगा। ये इस बात को उठाया, अच्छा लिखा है, पढ़िएगा और समझ में आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब आया हमारा, हम लोग किसका किसका वैक्सीन रेडी है हम लोग पढ़ चुके हैं, किसका किसका वैक्सीन पढ़ चुके हैं हम लोग? हाँ निमेश बोलिए।
फाइजर एस्ट्राजेनेका मॉडर्ना।
हम लोग एस्ट्राजेनेका का पढ़े नहीं यहाँ पर, हम लोग पढ़े फाइजर का और, और मॉडर्ना का, और हम लोग अभी पर देख ले ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका का पढ़ ले रहे हैं अभी।
हाँ।
तो वो जो दोनों वैक्सीन थे आप लोग बता सकते हैं वो किस टेक्नोलॉजी पे थे, मतलब कि लाइव अटेन्यूएटेड या क्या, वो दोनों एम मॉडर्ना और फाइजर।
कौन सा टेक्नोलॉजी यूज हुआ था? बोलिए, आप ही बोलिए।
दोनों में शायद एमआरएनए ही है।
दोनों में ही एमआरएनए था और दोनों में से एक जो हम लोग देखे थे, एक जो था वो बहुत उसका प्रॉब्लम्स था, उसको यूज करना बड़ा मुश्किल है। कौन सा है वो? किसी को आइडिया नहीं है। ये आ, पूजा बोलिए।
सर वो फेजर वाला सर उसमें क्या कि टेम्परेचर मतलब उसका काफी लो रखना पड़ता है उसमें।
ठीक है, सही बोल रही है। ये जो है फाइजर वाला जो है वो फाइजर वाला में temperature minus seventy degree. Actually mRNA जो है ना वो एमआरएनए ऐसे भी बहुत इनस्टेबल मॉलिक्यूल है, तो वो उसमें होता क्या है कि एमआरएनए को अगर आप सीधे बॉडी में डाल देंगे तो वैसे भी वो गया, तो उसको पहले तो प्रोटेक्टिव कोटिंग में रखिए और प्रोटेक्टिव कोटिंग में रख के उसको एकदम लो टेम्परेचर में रखिएगा तब जाकर के स्टेबल रहेगा। तो ये एक प्रॉब्लम इसमें है, एमआरएनए वैक्सीन का एक बड़ा प्रॉब्लम है कि एमआरएनए नॉर्मली रहता नहीं है नॉर्मल टेम्परेचर में। अब आया ऑक्सफोर्ड एस्ट्राजेनेका, इसका इफेक्टिवनेस कितना है? इसका इफेक्टिवनेस अराउंड सेवेंटी परसेंट, ये कम इफेक्टिव है, लेकिन राइटर बोल रहा है कि फिर भी बेटर है, मतलब इंडिया के लिए तो खास करके। हम लोग देखते हैं क्यों ये बेहतर है। एक और भी बात इसमें बताए, एस्ट्राजेनेका का वैक्सीन में एक यूनिक टाइप का एक चीज आया हुआ है, बड़ा बड़ा अजीब टाइप का एक फाइंडिंग है। इसमें दो डोज जो है ना वो देने का है, एक, एक डोज है और एक दूसरा डोज है। ये दो डोज जो दे रहे हैं, अगर ये डोज दोनों डोज फुल दे रहे हैं तो इफेक्टिवनेस जो है it is around sixty two percent. लेकिन अगर आप एक डोज को आधा कर दीजिए, पहला वाला डोज को, और दूसरा फुल डोज दीजिए तो 95% हो जा रहा है। ये बड़ा यूनिक फाइंडिंग है कि कम किए पहला वाला तो इफेक्टिवनेस ज्यादा है और फुल फुल दे रहे हैं तो इफेक्टिवनेस कम है। तो इससे एक, एक बात तो है कि अगर ये सही में ये ऐसा है तो इसका मतलब है कि आ, आप लोग बताइए, ये जो वैक्सीन जब फाइनली जब मार्केट में आएगा, अगर ये बात सच है तो वैक्सीन का आ, दाम जो होगा वो कम होगा या ज्यादा होगा? अनिमेश,
ज्यादा होगा सर।
काजल?
तो कम देने से ज़्यादा इफेक्ट कर रहा है तो कम दाम होना चाहिए।
हाँ कम होगा ना, जब फुल डोज वाला से आधा डोज वाला ज्यादा अच्छा काम कर रहा है तो ये जो होगा मतलब फुल डोज के मुकाबले और सस्ता भी हो जाएगा और प्लस ज्यादा लोगों को वैक्सीनेट कर पाएंगे, क्योंकि ये वाला फिर इधर यूज हो जाएगा ना।
ये हाफ, ठीक। तो खैर, तो ये जो है ये थोड़ा सा अजीब सा।
सर सर, ये मतलब कैसे पता चला कि आधा देने से मतलब ज्यादा गलती से हो गया कैसे?
हाँ पूजा, ऐसा मतलब ग्रुप बनाया जाता है ना, एक्सपेरिमेंट होता है तो ग्रुप बनाते हैं। तो ए, तो एक ग्रुप जैसे ए है तो उसको हाफ डोज फुल डोज, एक फुल डोज फुल डोज, और थर्ड ग्रुप जो होगा प्लेसेबो होगा, उसको, आ, उसको कुछ नहीं देते हैं, प्लेसेबो देते हैं। तो देखते हैं कि इसमें कितने लोग बीमार पड़े, इसमें कितने लोग बीमार पड़े, इसमें कितने लोग बीमार पड़े।
हम्म, ठीक।
तो ये तो बड़ा यूनिक है। तो अच्छा खैर हम लोग देखते हैं इसका और क्या-क्या खूबी है। इसका सबसे बड़ा खूबी ये दिख रहा है कि ये नॉर्मल फ्रिज टेम्परेचर में दो से आठ डिग्री के बीच में इसको स्टोर कर सकते हैं। तो इंडिया के लिए बता रहा है ये, क्योंकि कोई भी अगर ये कोई भी वैक्सीन अगर फिफ्टी परसेंट ज़्यादा इफेक्टिव है तो वो यूज, यूजेबल है, उसको यूजेबल माना जाएगा। तो ये जो है ये, अ, टू टू एट डिग्री सेल्सियस में ये रखा जा सकता है। और क्या खूबी है, और ऑक्सफोर्ड बोला है कि हम बिना प्रॉफिट का इसको बेचेंगे, तो ये इसमें भी दाम कम हो जाएगा। तो कुल मिलाकर के जो कीमत आ रहा है वो आ रहा है, बहुत फर्क है, मतलब दस गुना का फर्क आ जाएगा। अगर आप मॉडर्ना का लेंगे तो, अ, ट्वेंटी फाइव डॉलर का एक, और इसका लेंगे तो टू पॉइंट फाइव डॉलर। तो ये जो है ये है हमारा एडेनो वायरस वाला है, ये, ये एडेनो वायरस वाला है, ठीक। तो इस इंडिया में तो एक, एक फायदा रहा, कीमत कम हो जाएगा, फिर हम ऑलरेडी फ्रिज वगैरह का हमारे पास चेन है तो हम आराम से इसको, अ, फैल, अ, अ, मतलब उसको चारों तरफ फैला भी देंगे। और इंडिया में इसी से, अ, इसी से मिलता जुलता एक, अ, सीरम इंस्टीट्यूट जो कोविशील्ड का ऑलरेडी वो टेस्टिंग कर रहा है, तो उसका सफलता यानी हम इसका भी सफलता। फिर, अ, तो ऑक्सफोर्ड वाला का जो वैक्सीन है इंडिया में भी चूंकि इसका टेस्टिंग हो रहा है, ना फाइजर ना मॉडर्ना, दोनों में से कोई भी इंडिया के साथ अभी टाई अप नहीं किया हुआ इंडिया के किसी कंपनी के साथ में, तो यहाँ पर टेस्टिंग नहीं हो रहा है, तो वो हमारा काम का भी नहीं होगा। ऑक्सफोर्ड का यहाँ पर सीरम इंस्टीट्यूट वाला टेस्टिंग कर रहा है तो ये हमारा काम का हो जाएगा, क्योंकि हमारे देश में उसका क्या इफेक्ट है ये देखना जरूरी होगा। और एक दूसरा क्या है, रसिया का स्पुतनिक वैक्सीन जो है ये भी उसी टेक्नोलॉजी पे है, स्पुतनिक फाइव, इसका भी इंडिया में डॉक्टर रेड्डी वाला ट्रायल कर रहा है। तो अगर ये टेक्नोलॉजी सक्सेसफुल है तो इसका मतलब कि ये कोविशील्ड और स्पुतनिक फाइव वैक्सीन जो होंगे वो इंडिया में लॉन्च किए जा सकेंगे।
ठीक है, आगे बढ़ते हैं। वैक्सीन नेशनलिज्म आप लोग को बहुत पढ़ा चुके हैं, पढ़ लीजिएगा। इसमें जो और एक बात है वो ही हम कल बताना चाह रहे हैं। ये सब तो आप लोग को याद होगा ना, Covax, Gavi, Gavi global alliance for vaccine initiative. चलिए एक बार बता दीजिए, कोवैक्स किसको याद है? अकेले हैं आप, बोलिए।
सर कोवैक्स डब्ल्यू एच ओ बनाया था जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज है और गरीब कंट्रीज है उनके लिए फंड जो इकट्ठा करने के लिए।
फंडिंग के, ठीक है, फंडिंग के लिए ये कोवैक्स फैसिलिटी और डब्ल्यू एच ओ का अगर ये सक्सेसफुल होगा तो जो कंट्री पार्टनर कंट्रियाँ हैं उनको आ, उनका पॉपुलेशन के बेसिस पे, वल्नरेबल पॉपुलेशन के बेसिस पे उनको वैक्सीन, उनका डिस्ट्रीब्यूशन होगा, इक्विटेबल, न्यायपूर्ण यहाँ पे होगा। और बाकी कंट्रियाँ जो अमीर कंट्रियाँ हैं वो तो पहले से ही करोड़ों करोड़ों डोज का ऑर्डर करके रखी हुई है। तो इसमें ये बोल रहा है राइटर कि जो कंपनियाँ हैं उनको हम प्रॉफिट कमाने के लिए छोड़ नहीं सकते। ये बोल रहा है कि किसी भी सामान का कालाबाजारी करना, दिस इज क्राइम, तो वो इस केस में भी देखना होगा। ये राइटर सब बोल रहे हैं, इस केस में भी देखना पड़ेगा। और ये जो कंपनियाँ हैं इनको हम कमाने के लिए बहुत पैसा नहीं छोड़ सकते कि ये अनाप शनाप कमाए। इसमें वो एक, आप लोग बता सकते हैं क्या कि, कि अगर कोई कम, कोई मेडिसिन जो है वो कोई कंपनी बनाती है फॉरेन कंट्री में, उसके पास पेटेंट है, तो वो हमारे देश में वो बहुत महँगा है, सरकार सोचती है अरे लोग तो मर जाएँगे, तो क्या सरकार के पास कुछ ऑप्शन होता है कि वो इन कंपनियों को फोर्स कर सके कि तुम आ, इतना पैसा मत कमाओ? हाँ काजल बोलिए।
Compulsory licensing.
हाँ, इसको हम लोग बोलते हैं compulsory licensing, याद रखिएगा, compulsory licensing. Compulsory licensing जो होता है, थोड़ा समझा देते हैं इसको, इस बार आया है न्यूज तो हम समझा दे रहे हैं। Compulsory licensing में क्या होता है कि अगर सोचिए कि किसी एक वायल का एक कीमत जो है टेन थाउजेंड रुपी है एक वायल का, और कोई कैंसर का पेशेंट को हर महीना, हर नहीं हर सप्ताह लगता है, तो ये तो फिर वो लोग मरेंगे। और ऐसा हो जाए कि काफी कैंसर, पार्टिकुलर कैंसर लोगों में फैल रहा, तो सरकार बोलेगी अरे तो बड़ा मुश्किल है। कोई कंपनी इंडिया में क्या बोलेगी कि हमको आप बनाने दीजिए ना, हम तो दस रुपये बना देंगे। अब जो एक इथिकल क्वेश्चन हो गया, पेटेंट होल्डर बोलता है ना बिकेगा तो टेन थाउजेंड में बिकेगा, और कोई इंडिया में ही रेडी है, इंडिया वाला गया उसके पास में, सोचिए ये कंपनी जो है ये फाइजर है, नोवार्टिस, चलिए नोवार्टिस में चलते हैं। ये नोवार्टिस है और ये रैनबैक्सी बोलता है कि हम तो बना देते हैं। रैनबैक्सी गया नोवार्टिस के पास में कि यार हमको लाइसेंस दे दो, हम लोग हम चलो फिफ्टी रुपये में बेचेंगे और तुमको दे देंगे फोर्टी रुपये, हम टेन रुपये में हम अपना प्रॉफिट अगर निकाल लेंगे। तो वो बोल रहा है नहीं ये नहीं चलेगा, हमको तो चाहिए नाइन थाउजेंड चाहिए, तुम अपना देख लो। तो बात तो बना नहीं और हमारे यहाँ लोग मर रहे हैं, तो क्या होगा, सरकार बीच में आ सकती है। ये डब्ल्यू टी ओ में उसको परमिशन है, मतलब बीस साल का जहां पे उनको पेटेंट भी मिलता है वहां पे डब्ल्यू टी ओ में परमिशन है कि अगर पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी हो तो compulsory licensing दिया जा सकता है। मतलब कि इन दोनों का एग्रीमेंट सरकार करवाएगी। अनविलिंग सेलर, ये सेलर अनविलिंग है लेकिन कुछ नहीं कर सकता, बोलेगी कि तुमको फिफ्टी रुपये मिलेगा अपना और ये बनाएगा बनाएगा साइन करो। तो ये जो होगा, ये फैसिलिटी का ये बोल रहा है कि हम लोगों को ऐसे कंडीशन में यूज करना चाहिए। तो हम लोग इसको लास्ट यूज जो किए थे 2012 में किए थे, और ये किए थे हम लोग सोराफेनिब टोसाइलेट ड्रग था, उसमें किडनी और लीवर ट्यूमर्स में ये यूज होता है। 97% कॉस्ट गिर गया था एक बार compulsory licensing करने से। बायर इसको इट is buyer इसको नेक्सावार के नाम से बेचता है। तो ये है हाल हालत। वैसे हम आपको बता दें कि ये राइटर लिख तो दिया, ये होगा होगा नहीं, क्योंकि हम जब ये हमारी जो नई सरकार एनडीए की जो बनी थी उसी समय एक न्यूज आ गया था कि हमारी सरकार एक प्रॉमिस कर चुकी है अमेरिका से कि हम compulsory licensing को यूज नहीं करेंगे। आप लोग हाँ,
सर compulsory licensing हम लोग यूज कर सकते हैं और ये लोग भी जो अंडर डेवलप्ड कंट्रीज है और गरीब गरीब।
कोई कोई भी कोई पब्लिक हेल्थ इमरजेंसी में कोई भी यूज कर सकता है इसको, हर कंट्री को परमिशन।
और सर गावी बता दीजिए एक बार।
गावी वही अलायंस का नाम है, गावी, ये अलायंस जो है ना इसका नाम है गावी, ठीक, global alliance for vaccine initiative. और आ, इस कोविड के लिए जो हम लोग पार्टनरशिप किए हैं ये हमारा कोवैक्स नाम है इसका।
मतलब गावी प्री कोविड टाइम से ही है और कोवैक्स फैसिलिटी इसमें इसके टाइम में आया हुआ है। अच्छा, तो compulsory licensing, हाँ तो हम बता रहे थे कि वो जो है सरकार अमेरिका से प्रॉमिस की थी कि हम compulsory licensing जो होगा हम नहीं लाएँगे, तो इसका उम्मीद हम लोग को नहीं रखना चाहिए। आप लोग बता सकते हैं अमेरिका से क्यों प्रॉमिस की थी हमारी गवर्नमेंट? वर्बल प्रॉमिस, रिटर्न कुछ नहीं दी है, वर्बल प्रॉमिस करके हमारे प्रधानमंत्री जी आए थे। बोलिए ममता।
सर क्योंकि वो अमेरिका वो बार बार वो ट्रिप्स को लेकर के हम लोग पे आरोप लगाता है, मतलब पेटेंट को लेके आरोप लगाता है कि हम लोग अ, मतलब वो अ, मतलब उसका क्या बोलते हैं।
हाँ, ठीक है, ठीक ठीक। ये जो है एक्चुअली ज्यादातर दुनिया का जो पेटेंट है ना वो अमेरिका के पास है, तो अमेरिका की कंपनियों को नुकसान होता है। America is a capitalist country, वो कहाँ कंपनियाँ बहुत इंपॉर्टेंट है, तो वो, वो इंडिया को वो बार बार प्रेशर देते हैं कि म-, इस तरह का काम मत करो कि मेरी कंपनी को नुकसान। अब आप देखे होंगे कि हार्ले डेविडसन के लिए ये हमारा ट्रंप जो है वो, म, प्रधानमंत्री सीधे बात कर रहे थे, तो वो एक रीजन है कि हम वहाँ पे प्रॉमिस करके आगे, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो डब्ल्यू एच ओ का कहना है कि अगर लोग एक्टिव रहे, एक्सरसाइज करे, दौड़े, और उसका टाइमिंग भी दिया हुआ है कि जैसे एवरेज 60 मिनट डेली, तो लोग जो होंगे वो लोगों का मतलब सोसाइटी में डेथ रेट जो होगा वो कम हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। एक नया टेक्नोलॉजी आया हुआ है, उसका नाम है RT-LAMP. तो RT-LAMP जो है इसका है reverse transcriptase loop mediated isothermal amplification. ये नया टेक्नोलॉजी है, ये, अ, वायरस का डिटेक्शन का टेक्नोलॉजी है। This is based on RT, reverse transcriptase. चलिए आप लोग एक बार बता दीजिए व्हाट इज रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज। काजल बोलिए।
रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज एक एंजाइम है जो कि ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस को उल्टा करता है। लाइक ट्रांसक्रिप्शन का प्रोसेस ये है कि डीएनए से आरएनए के आरएनए बनना को ट्रांसक्रिप्शन बोलते हैं, बट आरएनए से डीएनए बनना जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन है, इसके लिए ये एंजाइम चाहिए होता है, जिस एंजाइम को हम लोग रिवर्स ट्रांसक्रिप्टेज।
ठीक है, तो ये जो होगा ये, अ, वायरल आरएनए को डीएनए में बनाएगा, तो डीएनए बनाएगा तो डीएनए बनाएगा तो आप लोगों को तो आरटीपीसीआर यूज ही याद ही है, आरटीपीसीआर। उसके बाद पॉलीमरेज चेन रिएक्शन होता है, पॉलीमरेज चेन रिएक्शन होता है तो उसके बाद वायर जो, जो डीएनए को एम्पलीफाई करते हैं और एम्पलीफाई करते हैं उसको डिटेक्ट करते हैं कि इसका डीएनए तो है एम्पलीफाई करने के बाद। तो आरटीपीसीआर और इसमें क्या फ-, कहाँ पे फर्क है? इसमें जो टेक्नोलॉजी है और उसमें जो टेक्नोलॉजी है उसमें कुछ फर्क है। जैसे क्या है आरटीपीसीआर में क्या है, जब आरएनए को हम लोग, अ, एम्पलीफाई करते हैं तो टेम्परेचर जो होता है कैसे होता है, 92 डिग्री में ले जाइए, ठीक, और फिर 56 डिग्री में ले आइए, और हर दो मिनट में ये काम जो है आप करते रहिए, मतलब टेम्परेचर बढ़ा, बढ़ेगा घटेगा, बढ़ेगा घटेगा, ये बढ़े घटेगा, ये जो होगा, ये साइकिल जो होगा ये रिपीट होते रहता है, यानी कि कॉम्प्लेक्स मैकेनिज्म है। तो ये जो हमारा नया टेक्नोलॉजी है वो 65 डिग्री सेंटीग्रेड में ये, ये कर देगा ये, तो ये कांस्टेंट टेम्परेचर है, तो यहाँ पे कॉस्ट जो होगा ये कंट्रोल हो जाता है। और ये जो एम्पलीफिकेशन करता है, ये आरटीपीसीआर में जो एम्पलीफिकेशन होता है उसका हजारों गुना एम्पलीफिकेशन कर रहा है, और ये आधा घंटा में रिजल्ट भी दे दे रहा है, जबकि आरटीपीसीआर टेन आवर्स में रिजल्ट देता है। तो कुल मिलाकर के हम बात कर रहे हैं कि ये नया टेक्नोलॉजी आया हुआ लैम्प, ये लैम्प जो है वो आ, काफ़ी यूजफुल टेक्नोलॉजी दिख रहा है, और ये फो, इसका जो रीजेंट्स हैं वो फोर डिग्री सेल्सियस में स्टोर किए जा सकते हैं, जबकि जो आरटीपीसीआर के रीजेंट्स है वो माइनस ट्वेंटी डिग्री सी में स्टोर किए जाते हैं। और इसका जो 95% उसका जो आरटीपीसीआर का है, आरटीपीसीआर का 95% स्पेसिफिसिटी है, सेंसिटिविटी, जबकि लैम्प का जो है वो 98.7% है, और लैम्प का स्पेसिफिसिटी 100% है, मतलब कि सेंसिटिविटी। अच्छा बताइए ये व्हाट इज दिस सेंसिटिविटी, आप लोग बताइए सेंसिटिविटी। अच्छा कोई नहीं बता रहा है। सेंसिटिविटी का मतलब हो गया कि अगर वायरस प्रेजेंट है तो वो उसको कितना चांस है कि पकड़ लेगा, that is 98.7% in the case of LAMP. और स्पेसिफिसिटी 100% का मतलब है अगर वायरस नहीं है तो कितना श्योरिटी के साथ बोल पाएगा कि वायरस नहीं है, 100%। 100% केस में जब ना बोलेगा तो ना ही होगा, और हाँ जब ये बोलेगा तो 98% केस में ये वो हाँ होगा, मिस करने का चांस जो होगा इसका काफी कम है, और ना को हाँ बोलने का चांस जीरो है। तो ये सब है, और इंडिया में ये बनेगा कुछ अगापे डायग्नोस्टिक जो है वो लैम्प टेक्नोलॉजी बनाया है इंडिया में, और ये अब शुरू होगा। क्या ज़्यादा न्यूज बच गया है? अच्छा देखते हैं।
ये जो लोग वेपिंग करते हैं ई सिगरेट्स, उनमें जो लंग्स के सिम्टम्स हैं और जो कोरोना में जो लंग्स के सिम्टम्स हैं वो दोनों एक जैसे हैं। तो कई बार क्या हो रहा है कि डॉक्टर्स लोग को लंग का कंडीशन देख के लग रहा है कोरोना है, टेस्ट में नेगेटिव आ जा रहा है, और वेपिंग में जो लंग का डैमेज हुआ है वो अलग तरीके से उसका ट्रीटमेंट होगा और जो कोरोना में जो डैमेज हुआ अलग तरीके से ट्रीटमेंट होगा। इसलिए जानना जरूरी है कि वेपिंग से हुआ है, इसलिए लोगों को मतलब ये से पूछना कि वेपिंग करते हैं क्या, ये भी बहुत जरूरी है। थ्री डी स्वैब जो होता है, स्वैब्स, ये आ, जो स्वैब्स हैं उनका थ्री डी प्रिंटिंग का एक न्यूज है कि थ्री डी प्रिंटिंग से भी स्वैब बनाया जा सकता है। कहने का मतलब कि स्वैब जो होगा किसी कंपनी में बनेगा, स्वैब वो जो निकालने के काम आता है नाक से सैंपल, वो स्वैब जो होगा वो किसी कंपनी में बनेगा, ट्रांसपोर्टेशन होगा और आएगा, और उसके जगह में इसका थ्री डी प्रिंटिंग भी हो सकता है और एक काफी कम कॉस्ट में हो सकता है। थ्री डी प्रिंटिंग के बारे में पहले बात कर चुके हैं, इसलिए आगे बढ़ रहे हैं।
सर डिस्कार्ड कैसे होता है ये?
क्या चीज ये देखिए, ये सब जो वेस्टेज होते हैं ये जनरली इसके लिए इंसिने, इंसिनेटर लगे हुए होते हैं हॉस्पिटल्स में, तो उसका प्रोटोकॉल होगा।
स्वैब्स।
तो हम तो जो भी मेडिकल वेस्ट का हम जनरल बात बता दे रहे हैं, वो टीएमएच में देखे इंसिने, इंसिनेटर लगा हुआ होता है, उसमें वो जला जलते रहता है और उसमें मतलब जला के ही होता है, हम जहाँ तक जान रहे हैं मेडिकल वेस्ट का, ये कुछ कुछ मेडिकल वेस्ट का, बाकी तो फिर रिसाइकलिंग के लिए जाता है कहीं, जला के होता है। लेकिन अच्छा आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये जो है ये कहाँ बात कर रहे थे, स्वैब्स का बात कर लिए, स्वैब्स थ्री डी प्रिंटेड स्वैब्स। अब लास्ट लास्ट है हमारा। अभी तक क्या है, हम लोग इस बारे में काम कर रहे हैं कि कोरोना का स्पाइक प्रोटीन को डैमेज कर दिया जाए, कोरोना को खराब कर दिया जाए, कुछ ऐसा दवा बना दीजिए कि कोरोना कोरोना परेशान हो जाए। साइंटिस्ट अभी ये देखने की कोशिश कर रहे हैं कि हमारा सेल का सेल मेम्ब्रेन कैसे रिएक्ट करता है कोरोना से, तो सेल मेम्ब्रेन में उसे क्या चेंज करा दिया जाए किसी मेडिसिन से कि वो कोरोना को घुसने ना दे। एक नोवेल अप्रोच है कि इस तरीका से भी ये आ, काम हो सकता है। तो कंप्लीट हुआ, आप लोग का टेस्ट होगा तो हम बता देंगे, नोटिस दे देंगे। पहले तो हम बोले हैं हिस्ट्री का, तो हिस्ट्री का ही लेंगे टेस्ट। अब यहाँ से आ, हम थोड़ा सा बिजी हो रहे हैं, तो क्लासेज वैसे भी लेने का कोई मतलब नहीं है इस वीक में, आने वाला वीक में मेरे लिए, क्योंकि आप लोग बीपीएससी मैक्सिमम लोग बीपीएससी दे रहे हैं, तो आप लोग बीपीएससी दे के आइए, उसके बाद ही क्लास शुरू करेंगे। और अगर जैसा हमको पूरा चांस लग रहा है कि फोर्थ से ओपन होगा, मतलब कम से कम सरकार परमिशन दे देगी, तो हम लोग अगर परमिशन दे देगी तो फिर हम क्लास और फिर ऑनलाइन नहीं लेंगे, हम फिर सीधे आप लोगों को वहाँ क्लास में ही मिलेंगे, मतलब सीधा ऑफलाइन क्लास शुरू होगा। और फोर्थ से अगर परमिशन देगी तो फोर्थ से नहीं शुरू करेंगे, दो तीन दिन बाद से करेंगे, क्योंकि मैक्सिमम लोग जा रहे हैं बीपीएससी, तो एक क्वारंटाइन पीरियड हम ले करके चल रहे हैं। तो अब फिलहाल जो अब हम जो मेरा समझ है कि जो ये का डिस्कशन है, Current Affairs का डिस्कशन होगा टेस्ट के बाद या जैसे भी, वो तो मेरा नेट पे जहाँ हम हैं वहाँ नेट का कंडीशन में डिपेंड करेगा, तो उस दिन डिस्कशन कर लेंगे, एक दिन डिस्कशन कर लेंगे, हिस्ट्री का डिस्कशन कर लेंगे, क्वेश्चन का, और फिर प्रोबेबली हम लोग क्लासरूम में ही मिल रहे हैं, मोस्ट प्रोबेबली उम्मीद कर रहे हैं। और नहीं, अगर सरकार बहुत बेवकूफ़ नहीं हुई तो परमिशन दे देगी। आ, सर बहुत अजीब है झारखंड की सरकार का भी कहानी। झारखंड की सरकार बोली कि सरकारी स्कूल खुलेगा, सरकारी सेवनटीन्थ से खुलने वाला था तो सरकारी खुलेगा। मजेदार बात है कि सरकारी खुलेगा, प्राइवेट का नहीं था उसमें, कोचिंग का तो बात ही छोड़ दीजिए। तो मतलब अब सरकार का थिंकिंग है कि सरकारी में थोड़ा शायद कम फैलता होगा, प्राइवेट में जाकर कोई ज़्यादा फैलेगा। तो फिर आज पता चला कि नहीं, प्राइवेट भी खुलेंगे, लेकिन प्राइवेट फोर्थ से खुलेंगे, ये ट्वेंटी फर्स्ट से खुलेंगे, सरकारी वाले कम फैलाते हैं लोग, और प्राइवेट वाले खुलेंगे फोर्थ से। और कोचिंग के बारे में कुछ अता पता नहीं है इनको, मतलब कि बोल रहे हैं कि कोचिंग का भी निर्णय नहीं हुआ है। तो कोचिंग जो होगा लगता है वो, वो मतलब क्या था, ये कोरोना जिहाद कर रहे हैं, ये जो इनका लैंग्वेज तबलीगी वाला है, तो बड़ा बेवकूफ़ी भरा कुछ कुछ डिसीजन होता है सरकार का। तो ये बेवकूफ़ी देख के हम उम्मीद कर रहे हैं कि आ, खुल जाएगा, क्योंकि ये बेवकूफ़ी कोई ना कोई तो बता देगा सरकार को कि इस तरह इतना भी बड़ा बेवकूफ़ी मत कीजिए। टेन से टेन से ऊपर का ये लोग खोल रहा है, देखते हैं क्या क्या परमिशन मिले तो मिले, खोला जाएगा, और नहीं मिलेगा तो फिर चलेंगे हम लोग इस तरह से। हाँ, किसी को कुछ पूछना है?
ठीक है, तो नहीं पूछना है तो फिर क्लोज कर रहे हैं। बाकी नोटिस आप लोग को दे देंगे हम टेस्ट का। मोस्ट प्रोबेबली टेस्ट जो है आप लोगों का हो रहा है ट्यूसडे को, हिस्ट्री का टेस्ट, ये वाला शायद थर्सडे हो जाएगा। क्लोज कर रहे फिर।
Thank you sir.
Thank you sir.
Thank you sir.
Thank you sir.